Geography की जो हमारी क्लासेस चल रही हैं इनका पार्ट नंबर थर्टीन है, वो हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। इससे पहले हम लोग हम लोग लेक्चर नंबर बारह तक कवर कर चुके हैं, जिसमें आपको बहुत कुछ यहाँ पर कवर कराया जा चुका है। देखिए आज हम लोग देखेंगे उद्योग के बारे में, Industry के बारे में। देखिए Industry है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इससे पहले हम लोग ट्रांसपोर्ट एंड एनर्जी के बारे में कवर कर चुके हैं। आज हम लोग देखेंगे उद्योग के बारे में। देखिए उद्योग है, Industry है। अगर आप भी एक एंटरप्रेन्योर बनना चाहते हैं, साथ में आई ए एस के साथ में आप लोगों का भी शौक है कि हम भी सारे शौक अपने पूरा करना चाहते हैं, सारे ड्रीम पूरा करना चाहते हैं, तो वो किसी जॉब से संभव नहीं है। वो अगर आप बहुत सारे अपने ड्रीम्स को पूरा करना चाहते हैं, लग्जरी लाइफ जीना चाहते हैं, तो आपको एक बिजनेसमैन बनना पड़ेगा। लेकिन एक बिजनेसमैन बनने के लिए बहुत सारी चीजों की आवश्यकता होती है। उसका एक थोड़ा सा बेसिक नॉलेज भी आप लोगों को होनी चाहिए, तभी आप लोग एक अच्छे बिजनेसमैन बन सकते हैं। क्योंकि उद्योग की अवस्थिति होती है कि उद्योग है वो कहाँ पर स्टेब्लिश किया जाए और किसमें अपॉर्चुनिटी ज्यादा है। अगर वो आपको पता है तो आप कोई भी एक अच्छे बिजनेसमैन बन सकते हैं। देखिए यहाँ पर शिप्रा सिंह हैं, वो आगे हैं। Okay, good evening, very good evening. आप लोग सभी लोग कैसे हैं? तो देखिए यहाँ पर हम लोग देखेंगे उद्योग के बारे में। देखिए साथ में आप लोगों को एक स्टोरी भी बताएंगे। देखिए जब हम आयरन Industry के ऊपर जाएंगे तब आपको पता चलेगा कि जो जमशेद जी टाटा थे, उन्हें उन्होंने जो आयरन Industry है उसकी ऐसी नींव रखी। आपको देखने को मिलेगा कि भारत में सबसे अच्छा इस्पात है वो उत्पादन करते हैं, साथ में विश्व लेवल पर इतने कम कीमत पर इतनी उच्च गुणवत्ता का इस्पात है, मतलब जो स्टील है उसका उत्पादन है वो जमशेद जी टाटा के यहाँ होता है। तो जमशेद जी टाटा को किसने बताया था? तो जमशेद जी टाटा थे वो एक बार अमेरिका जा रहे थे जहां से, और उसी समय संयोग बस आपको स्वामी विवेकानंद थे वो भी जा रहे थे अमेरिका। तो दोनों आमने सामने बैठे हुए थे, जमशेद जी टाटा और साथ में स्वामी विवेकानंद दोनों बैठे हुए थे आमने सामने जहाज में। तो एक दूसरे को वो लोग नहीं जानते थे, लेकिन ऐसे ही एक दूसरे से चर्चा परिचर्चा चलने लगी। ये ये आपको उन्नीस सौ से पहले की बात देखने को मिलेगी। उन्नीस सौ सात में तो जमशेद जमशेदपुर में आपको देखने को मिलेगा आयरन Industry की स्थापना हो गई थी। वहां पर सब कुछ वीरान था। अभी स्टोरी के बारे में बहुत सा विस्तार में पढ़ाया जाएगा, लेकिन अभी हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कैसे उनकी चर्चा परिचर्चा आगे बढ़ी थी। फिर जमशेदजी टाटा ने डिसाइड किया था कि कहाँ पर हमें आयरन Industry है उसकी स्थापना करनी है और जमशेदपुर है वो कैसे आगे बढ़ा उन्नीस सौ सात में उसकी स्थापना के बाद। आज आपको देखने को मिलेगा कि वर्ल्ड लेवल पर भी उसकी बहुत ज्यादा डिमांड देखने को मिलेगी। ओके, जो लोग भी आगे हैं वो एक बार बताएं। देखिए Industry की हम लोग बात करेंगे और जो सिनॉप्सिस है ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट आपको देखने को मिलेंगे। जैसे आप सिनॉप्सिस बना रहे हैं उस सिनॉप्सिस को अच्छे से थोड़ा सा बनाइएगा। ओके, तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं उद्योग। ओके, अगर हम उद्योग की बात करें, मतलब Industry की बात करें, मतलब हम अगर उद्योग की बात करें या फिर Industry की बात करें तो आपको देखने को मिलेगा कि हम अपने सिलेबस से अगर अगर इसे लिंक करके देखें तो एक बार देख लेते हैं, तो इसका संबंध आपको जी एस से भी देखने को मिलेगा। तो देखिए जी एस में जो जनरल स्टडी बोलते हैं, इसमें दिया रखा है प्राथमिक उद्योगों के बारे में, द्वितीयक उद्योगों के बारे में और तृतीयक उद्योगों के बारे में दिया रखा है। तो आपको देखने को मिलेगा प्राथमिक प्राथमिक कॉमा द्वितीय, जो द्वितीयक हैं उनके बारे में, और आपको देखने को मिलेगा तृतीयक। इन उद्योगों की अवस्थिति, मतलब इन उद्योगों की स्थापित करने में जो अवस्थिति होती है उसको कौन कौन से कारक निर्धारित करते हैं, ये आपका एक जी एस का टॉपिक देखने को मिलेगा। जैसे एक उद्योग की स्थापना में रॉ मटेरियल होता है, कच्चा माल होता है, वो भी कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट रोल रखता है। इसके अलावा जल की उपलब्धता, इसके अलावा ऊर्जा की उपलब्धता, श्रम की अवस्था, भूमि की उपलब्धता, ये सब कुछ डिसाइड करते हैं कि कहाँ पर Industry है वो स्थापित की जाएगी। तो आपको देखने को मिलेगा कि उद्योगों को उद्योगों को या फिर उद्योगों की अवस्थिति अवस्थिति को निर्धारित करने वाले कारक को निर्धारित करने वाले कारक करने वाले कारक, ओके। तो इन कारकों के बारे में जी एस में हमारा टॉपिक दिया रखा है, हमारा सिलेबस दिया रखा है, इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। आखिर इन्हें प्रिपेयर कैसे करना है, तो चलिए हम लोग देखते हैं कि इनको प्रिपेयर कैसे करना है। तो उद्योग यानी कि Industry है, ये आपके इकोनॉमिक्स से भी संबंध देखने को मिलेगा, साथ में ज्योग्राफी से भी देखने को मिलेगा, साथ में आपको इन्वायरमेंट से भी इसका संबंध देखने को मिलेगा। तो देखिए जो ज्योग्राफी है यानी कि जो भूगोल है, उसमें आपको देखना है भारत में जो उद्योग हैं, भारत में जो उद्योग हैं उनके बारे में देखना है। तो भारत में कितने प्रकार के उद्योग आपको देखने को मिलेंगे, तो आपको भारत में तीन प्रकार के उद्योग देखने को मिलेंगे। एक आपको देखने को मिलेगा प्राथमिक प्राथमिक उद्योग, दूसरा देखने को मिलेगा सेकेंडरी उद्योग मतलब द्वितीयक उद्योग आपको देखने को मिलेंगे, और आपको देखने को मिलेगा तीसरा तृतीयक उद्योग, मतलब जिसको टर्सरी सेक्टर Industry के नाम से जानते हैं। तो देखिए जो प्राथमिक उद्योग होते हैं, प्राथमिक उद्योगों के अंतर्गत आपको दो तरह की Industry देखने को मिलेगी। या तो वो माइनिंग पर आधारित होगी जिसको बोलते हैं खनन, यानी कि खनन पर आधारित आपको देखने को मिलेगा। ओके, तो आप लोगों के लिए देखना है कि कहाँ कहाँ पर किस किस प्रकार का खनन किया जाता है, तो खनन पर आधारित उद्योग हो सकता है। इसके अलावा आपको देखने को मिलेगा जैसे खनन कार्यों से संबंधित जो भी क्रियाएं होती हैं वो किसमें रखी जाती हैं, प्राथमिक उद्योग के अंतर्गत रखी जाती हैं। इसी तरह से कृषि जो उत्पाद होते हैं उन्हें भी हम किसमें रखते हैं, प्राथमिक उद्योग के अंतर्गत रखते हैं। ओके, जैसे कृषि संबंधी जो उत्पाद होते हैं, जो क्रियाएं होती हैं, वो प्राथमिक सेक्टर में रखी जाती हैं। देखिए सेकेंडरी सेक्टर में किसे रखी जाती हैं, सेकेंडरी सेक्टर होता है मतलब द्वितीय क्षेत्र होता है, वो आपको देखने को मिलेगा खनिज संसाधन पर आधारित उद्योग। जैसे फॉर एग्जांपल आपको बताते हैं जैसे कि हम कहीं पर कोयला है, कोयले को निकाल रहे हैं, या फिर हम लोग कहीं पर लौह अयस्क का निष्कासन कर रहे हैं, तो लौह अयस्क का निष्कासन, लौह अयस्क का खनन, भूमि से उसको निकालना, वो किसके अंतर्गत आएगा? वो प्राथमिक उद्योग के अंतर्गत आएगा। लेकिन इसी पर आधारित हम एक उद्योग यानी कि एक इस्पात उद्योग की स्थापना कर देते हैं, तब वो द्वितीय क्षेत्र के अंतर्गत आ जाता है। ये आपको ध्यान रखना है, ये आपको ध्यान रखना है। यानी कि इसमें आपको देखने को मिलेगा खनिज संसाधनों पर आधारित, खनिज संसाधनों संसाधनों पर आधारित उद्योग। ओके, ये द्वितीय क्षेत्र के अंतर्गत आपको देखने को मिलेगा। इसी तरह से ज्योग्राफी में आपको पढ़ना है, द्वितीय क्षेत्र के अंतर्गत कोई उद्योग हो सकता है, वो कृषि आधारित हो सकता है, मतलब कृषि पर आधारित उद्योग, कृषि पर आधारित आधारित उद्योग हो सकता है। जैसे कि आपको बताते हैं, जैसे टमाटर का उत्पादन करना प्राथमिक उद्योग के अंतर्गत आएगा, मतलब आपको प्राइमरी सेक्टर में देखने को मिलेगा। लेकिन उसी टमाटर से जब हम टमाटो सॉस बनाते हैं तो वो सेकेंडरी सेक्टर के अंतर्गत आ जाता है, वो फूड प्रोसेसिंग Industry के अंतर्गत आ जाता है। तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है। जैसे दूध का उत्पादन करना, ये आपको प्राथमिक क्षेत्र में देखने को मिलेगा, लेकिन उसी दूध को हम परिष्कृत करके हम आइसक्रीम बनाएं तो वो किस में आ जाएगा? वो आ जाएगा द्वितीय क्षेत्र में आ जाएगा। ओके, सेकेंडरी सेक्टर के अंतर्गत आ जाएगा। ओके, और इसी तरह से आपको सेवा क्षेत्र देखने को मिलेगा। जैसे तृतीय क्षेत्र के अंतर्गत कौन कौन सी क्रियाएं आती हैं? तृतीय क्षेत्र के अंतर्गत वे क्रियाएं आती हैं जो प्राथमिक क्षेत्र और द्वितीय क्षेत्र को सेवाएं प्रदान करती हैं। तो इस प्रकार के जो उद्योग होते हैं उन्हें हम तृतीयक सेक्टर में रखते हैं, मतलब तृतीयक क्षेत्र में रखते हैं। तो ये आपको देखने को मिलेगा। टर्सरी सेक्टर में कौन कौन आता है? सेवा क्षेत्र आपको देखने को मिलेगा। क्या देखने को मिलेगा? सेवा क्षेत्र। सेवा क्षेत्र, सेवा में क्या क्या हो सकता है? वो संचार हो सकता है, परिवहन हो सकता है, ओके, या फिर बैंकिंग सुविधाएं हो सकती हैं। तो ये सारे कार्य हैं वो प्राथमिक क्षेत्र और द्वितीयक क्षेत्र को प्रदान करता है, उसी को बोलते हैं टर्सरी सेक्टर बोलते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल के लिए आपको देखने को मिलेगा परिवहन के साधन, परिवहन के साधन, परिवहन के साधन है वो किसके अंतर्गत आएंगे? आपको टर्सरी सेक्टर के अंतर्गत देखने को मिलेंगे। अन्य सेवाएं जैसे बैंकिंग सुविधा है वो प्रदान करना, संचार की सुविधा है वो प्रदान करना, तो अन्य भी इसमें आ जाएंगे। हमारे पास जगह नहीं है इसलिए हम यहाँ पर अन्य लिख देते हैं, अगर आप लोग लिखना चाहते हैं तो लिख लीजिए। तो देखिए आपको किस तरह से पढ़ना है इंटरलिंक करते हुए आपको पढ़ना है। जैसे खनन है तो खनन पर आधारित उद्योग है, जब आप खनन को देख रहे हैं तो खनन पर आधारित उद्योग को देखिए। इसी तरह से जब आप एग्रीकल्चर को देख रहे हैं तो एग्रीकल्चर पर आधारित उद्योग हैं उनको देखिए। अब देखिए इस कृषि उत्पाद को इस उत्पादन केंद्र तक ले जाने पर, मतलब फैक्ट्री तक ले जाने पर हमें आवश्यकता होगी परिवहन की। तो परिवहन सुविधा कौन प्रदान करेगा? तृतीय क्षेत्र प्रदान करेगा।
यानी कि ये तीनों क्षेत्र क्या हैं, एक दूसरे से परस्पर संबंधित हैं, एक दूसरे से अगर हम इनमें से किसी भी क्षेत्र का विकास नहीं करते हैं तो हम सतत विकास नहीं कर सकते। यानी कि हमें तीनों क्षेत्रों पर फोकस करना होगा, तभी हम क्या कर सकते हैं, एक सतत एक सस्टेनेबल डेवलपमेंट कर सकते हैं, अन्यथा हम लोग सस्टेनेबल डेवलपमेंट नहीं कर सकते। परिवहन साधन है वो उपलब्ध कराने के लिए, उद्योग है उसको बढ़ाने के लिए हमें वित्त की आवश्यकता होगी, फाइनेंस की आवश्यकता होगी। ये फाइनेंस भी हमें कहाँ से मिलेगा, ये भी हमें तृतीय क्षेत्र से ही मिलेगा। बैंकिंग सुविधा, हम जाते हैं ए टी एम से जाकर के पैसे निकाल लाते हैं, हमको कार खरीदनी है हम जाते हैं बैंक से जाकर के लोन ले लेते हैं, पैसा नहीं है तब भी हम अब जाकर के ऑडी से घूम सकते हैं। ओके, हमारी क्रय क्षमता कम है फिर भी हम अपनी क्रय क्षमता को बढ़ा लेते हैं लोन लेकर के। इसी तरह से अगर आपको कोई उद्योग स्थापित करना है, एक ट्रक लेना है, लॉरी लेना है, तो वो आप लोन पे जाकर के ले सकते हैं, बाद में कमा करके पैसों का भुगतान कर सकते हैं। तो ये चीज आपको देखने को मिलेगी। इसी तरह से आपको देखने को मिलेगा उद्योग है, इसमें हमें देखना होता है करंट वाला सेक्शन भी देखना होता है। क्या देखना होता है, करंट वाला सेक्शन देखना होता है, मतलब वर्तमान में जो औद्योगिक नीतियां चल रही हैं, वर्तमान में कोई भी औद्योगिक नीति बनाई जा रही है, औद्योगिक नीति बनाई जा रही है, ओके, जैसे कि स्पेशल इकोनॉमिक जोन बनाने की बात की जा रही है, स्पेशल इकोनॉमिक जोन जो विशेष आर्थिक क्षेत्र जिसको बोलते हैं उसको बनाने की बात की जा रही है, कहां पर कितना फंडिंग किया जा रहा है, ये क्या है, करंट हो गया। ये कहां देखने को मिलेगा, ये इसको आपको लिंक करके देखना है इकोनॉमिक्स से। ओके, इकोनॉमिक्स मतलब आपको देखने को मिलेगा, इकोनॉमिक्स जिसको बोलते हैं अर्थशास्त्र बोलते हैं, तो अर्थशास्त्र से इसको कनेक्ट करके आप लोगों को देखना है। इस तरह से Industry को आपको प्रिपेयर करना है, इसका कौन कौन सा सेक्शन कहाँ कहाँ पर प्रिपेयर करना है वो हम आपको बता दिए हैं। चलिए हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और समझने का प्रयास करते हैं, फिर आप लोगों के लिए नोट डाउन भी कराया जाएगा। तो देखिए सबसे पहले हम लोग बात करते हैं जो उद्योग होते हैं, मतलब उद्योगों को उद्योगों को मतलब उद्योगों को नहीं, उद्योगों की लिख लीजिए, उद्योगों की अवस्थिति। अवस्थिति का मतलब क्या होता है, उनको स्थापित करने का स्थान, उसी को बोलते हैं अवस्थिति। ओके, अवस्थिति को निर्धारित करने वाले कारक को निर्धारित करने वाले कारक करने वाले कारक। ओके, तो देखिए इसको जो इसको जो निर्धारित करने वाले कारक होते हैं तो उसमें बहुत सारे ऐसे कारक होते हैं जो उद्योगों की अवस्थिति को प्रभावित करते हैं। ओके, तो इसमें आपको देखने को मिलेगा एक स्थानिक प्रतिरूप, स्थानिक प्रतिरूप, स्थानिक प्रतिरूप आपको देखने को मिलेगा, जैसे कि कहाँ, ओके, और क्यों, ओके, कहाँ और क्यों। देखिए कहाँ है ये आपको मैपिंग पर देखना है, क्यों है ये आपको <clears throat> अपनी बुक्स में सब्जेक्ट में इसका आंसर मिलेगा। जैसे आप ज्योग्राफी पढ़ते हैं तो उसमें आंसर मिलेगा। जैसे फॉर एग्जांपल आपको बताते हैं, जैसे छोटा नागपुर पठार, जैसे आपसे पूछा जाए इस लौह इस्पात उद्योग है उसकी स्थापना कहाँ देखने को मिलेगी, तो लौह इस्पात उद्योग है, अगर आप इस तरह से भारत को देखेंगे तो लौह इस्पात उद्योग का जो संकेंद्रण है वो आपको जो छोटा नागपुर का पठार है यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर भी कहाँ कहाँ पर, जैसे कि आपको बोकारो यहाँ पर देखने को मिलेगा, जमशेदपुर देखने को मिलेगा, यहाँ पर आपको आपको झरिया देखने को मिलेगा, साथ में इधर आप लोग आएंगे तो आपको इधर रांची देखने को मिलेगा। यानी कि ये क्या है, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा लौह इस्पात उद्योग का बहुत ज्यादा विकास हुआ। यानी कि कहाँ मैपिंग पर आपको देखना है। इसी तरह से कहाँ आपको देखना है कि यहाँ पर विशाखापत्तनम है, यहाँ पर भी लौह इस्पात उद्योग का विकास हुआ है। इधर मुंबई के इधर भी आपको देखने को मिलेगा, तो यहाँ पर लौह इस्पात उद्योग का स्थापना हुई। तो कहाँ देखा, मैप में देखा, लेकिन क्यों हुआ है तो वो आपको बताते हैं। जैसे आपसे पूछा जाए छोटा नागपुर पठार है, यहाँ पर जैसे जमशेदपुर हो गया, झरिया हो गया, रांची हो गया, यहाँ पर लौह इस्पात उद्योग का विकास क्यों हुआ, क्यों हुआ ये कहाँ मिलेगा आपको, आपके सब्जेक्ट में मिलेगा, मतलब ज्योग्राफी में मिलेगा। क्योंकि जैसे कि यहाँ पर छोटा नागपुर पठार है, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा लौह प्लस कोयला, जो खनिज संसाधन है वो यहाँ पर पर्याप्त मात्रा में पाए जाते हैं, जिस कारण लौह इस्पात उद्योग का विकास हुआ है। जैसे जमशेदपुर की अगर हम बात करें तो इसको जो लोहा है वो आपको देखने को मिलेगा कि जो पड़ोस में बहुत सारी हिल्स हैं, चोटियां हैं, वहां से मिल जाता है। इसके अलावा जो रांची है, झरिया है, वहां से कोयला मिल जाता है। जल है, स्वर्ण रेखा रिवर आपको देखने को मिलेगी, तो वहां से इसको जल मिल, मिल जाता है। और बहुत सारी छोटी छोटी नदियां हैं, वहां से भी इसको जल मिल जाता है। परिवहन सुविधा है, वो रेल मार्ग भी इसको मिल जाता है। और ये बहुत ज्यादा पास में है तटीय क्षेत्र के, तो आपको देखने को मिलेगा। इसकी अवस्थिति को निर्धारित करने वाले बहुत सारे कारक थे, कच्चा माल भी था, ट्रांसपोर्ट भी था, जल की उपलब्धता भी थी, ये चीज आपको देखने को। लेकिन वहीं आप देखेंगे कि यहाँ पर विशाखापत्तनम हो गया, साथ में इधर मुंबई की तरह यहाँ पर लौह इस्पात उद्योग का विकास क्यों हुआ, तो क्यों हुआ ये आपको सब्जेक्ट में देखना है। तो यहाँ पर लौह इस्पात उद्योग का विकास होने का पर्पस क्या था, यहाँ पर जो इसकी अवस्थिति को निर्धारित कर रहे थे कारक, उनमें एक प्रमुख था परिवहन। क्या था? परिवहन एक प्रमुख कारण था। और परिवहन में कौन सा? जल मार्ग प्रमुख था। और जल मार्ग में आपको देखने को मिलेगा अंतरराष्ट्रीय जल मार्ग, और साथ में आपको देखने को मिलेगा अंतरराज्यीय जल मार्ग था। दोनों प्रमुख आपको देखने को मिलेंगे। परिवहन के कारण परिवहन के कारण यहाँ पर बंदरगाहों पर भी लौह इस्पात उद्योग का विकास हुआ। यहाँ पर कच्चा माल है वो यहाँ पर भूमिका उसकी कम हो जाती है, परिवहन की भूमिका यहाँ पर ज्यादा हो जाती है। ये चीज आपको देखने को मिलेगी। यानी कि जैसे कि बंदरगाहों पर जो लौह इस्पात उद्योग का विकास हुआ है वहां पर कौन सा फैक्टर इंपॉर्टेंट हो जाता है, वहां पर परिवहन उद्योग फैक्टर है वो इंपॉर्टेंट हो जाता है। लेकिन हमारे यहाँ जहां पर खनन केंद्रों के पास में उद्योगों की स्थापना की गई वहां पर रॉ मटेरियल की भूमिका ज्यादा हो जाती है। ये चीज आपको देखने को मिलेगी। तो देखिए आपको एक अप्रोच दिए, अभी सब कुछ लिखाया जाएगा कि कैसे क्या चीज कहाँ पर चलती है, ये चीज आपको ध्यान रखनी है। ओके, तो देखिए जो स्थानिक प्रतिरूप है, जो उद्योगों की अवस्थिति का स्थानिक प्रतिरूप है, ये आपको कहाँ पर देखना है, तो आपको जैसे कि ज्योग्राफी आप लोग पढ़ेंगे तो उनकी एन सी ई आर टी में ही आपको देखने को मिल जाएगा। इकोनॉमिक्स पढ़ेंगे तो इकोनॉमिक्स की आपको एन सी ई आर टी में ही आपको मिल जाएगा, ज्यादा माथापच्ची करने की आवश्यकता नहीं है। ओके, कम पढ़ के भी आप ज्यादा आउटपुट दे सकते हैं। इसके अलावा आपको देखने को मिलेगा उद्योगों की अवस्थिति को निर्धारित करने वाले कारक हैं, इनका आपको देखना है कैसे कैसे भारत के अंदर औद्योगिक विकास हुआ, उस औद्योगिक विकास के क्रम को आपको देखना है और साथ में औद्योगिक विकास है वो कैसे हुआ है और साथ में इसकी हिस्ट्री मतलब इतिहास को देखना है कि भारत में एल्युमिनियम उद्योग है, लौह उद्योग है या फिर कोई भी टर्सरी सेक्टर है वो कैसे कैसे विकास हुआ, फाइनेंस का कैसे कैसे विकास हुआ, वित्तीय संस्थान है उनका कैसे कैसे विकास हुआ। इसके अलावा हमारे यहाँ परिवहन का कैसे कैसे विकास हुआ, रेल है फर्स्ट टाइम कब चली और फिर कहाँ से कहाँ तक चली और फिर बाद में लेकर के कहाँ कैसे कैसे उसका विस्तार हुआ, कैसे उसका इलेक्ट्रिफिकेशन हुआ, कैसे हम जो हमारी ट्रेनें थी हमने उनका चौड़ीकरण किया, विद्युतीकरण किया, विद्युतीकरण करने के बाद हम फास्ट ट्रेनों की बात कर रहे हैं, हम हम यहाँ पर आपको बुलेट ट्रेन है उनकी चलाने की बात कर रहे हैं, तो कैसे इसका विकास हो रहा है। परिवहन में हम अब अंतरराज्यीय अंतरराज्यीय जो आपको देखने को मिलेगा जलीय मार्ग हैं उनके भी उपभोग की बात कर रहे हैं, तो हम कैसे हल्के हल्के अब इनलैंड वाटर भी है उसका भी विकास कर रहे हैं, तो ये चीजें आपको देखने को मिलेगी। यानी कि विकास का क्रम कैसे चला है हमारे यहाँ वो आपको देखना है, उसका इतिहास देखना है, हिस्ट्री देखना है। तो देखिए आपको इसमें भी क्या देखना है, आपको देखना है क्या, दूसरा देखना है कहाँ और देखना है कब। जैसे कि आपसे आपसे बोला जाए कि फर्स्ट टाइम हमारे यहाँ रेल है वो कब चली, कहाँ से चली, तो आपको पता है कि वो मुंबई से थाने के लिए चलाई गई थी। कब चलाई गई थी, सन है, डेट है, वो देख लीजिए। ओके, और देखने को मिलेगा क्या क्या रेल है। ओके, रेल है कहाँ में आ जाता है, कहाँ से कहाँ तक चलाई गई, कब है, कब का मतलब कौन सी सन में चलाई गई, कौन सी शताब्दी में चलाई गई, तो ये चीज आपको देखने को मिलेगा। अगर ये चीज आप लोग कवर करेंगे तो आपको देखने को मिलेगा कि जहां पर इन चीजों का विकास हुआ होगा वहां पर आपको देखने को मिलेगा औद्योगिक एवं सामाजिक विकास भी हुआ हुआ। अगर हम किसी क्षेत्र का औद्योगिक विकास करेंगे तो लोगों के पास पैसा आएगा, रुपया आएगा, उससे उनके जीवन स्तर में सुधार होगा। जब जीवन स्तर में सुधार होगा यानी कि वो शिक्षा भी लेंगे, स्वास्थ्य भी लेंगे, यानी कि हल्के हल्के क्या होगा, सामाजिक उत्थान भी होगा। जहां पर औद्योगिक विकास होता है वहां पर सामाजिक विकास भी होता है। कहीं भी देख लीजिए, मुंबई है, चेन्नई है, गुजरात है, पंजाब है, जहां जहां पर औद्योगिक विकास हुआ है वहां पर आपको सामाजिक विकास भी देखने को मिलेगा, वहां पर शिक्षा का उच्च स्तर देखने को मिलेगा, महिलाओं की स्थिति आपको अच्छी देखने को मिलेगी और साथ में जो जी, जीवन निर्वाह है वो भी आपको अच्छा देखने को मिलेगा। ओके, यानी कि लाइफ स्टाइल क्या होता है वो उनका बेहतर हो जाता है। किसी के भी पास पैसा आएगा तो लाइफ स्टाइल क्या हो जाता है, बेहतर हो जाता है। ओके, ये चीज आपको देखने को मिलेगी। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और आगे समझने का प्रयास करते हैं। तो देखिए, जब हम बात करते हैं Industry की, इसको अच्छे से आप लोगों के लिए नोट डाउन करना है। देखिए, जब हम बात करते हैं उद्योग की, जब हम बात करते हैं उद्योग की, तो देखिए उद्योग में आपको क्या क्या देखना है, किस तरह से देखना है। तो देखिए उद्योग मतलब Industry है, आपको देखना है कच्चा माल कहाँ कहाँ पर उपलब्ध है, कच्चा माल कच्चा माल कहाँ कहाँ पर उपलब्ध है, क्योंकि किसी उद्योग की अवस्थिति को निर्धारित करने वाले कारकों में कच्चा माल है वो भी एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। क्या निभाता है? एक बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। इसके अलावा अगर किसी उद्योग है उसकी अवस्थिति को निर्धारित करने वाले कारकों की हम बात करें तो उसमें दूसरा मुख्य फैक्टर होता है आधारभूत संरचना। देखिए, अगर कहीं पर हम उद्योग लगाना चाहते हैं तो रॉ मटेरियल है वो सप्लाई होता रहे ना। जैसे हम आपको अभी बताए थे कि हम टमाटो केचप बनाना चाहते हैं तो टमाटो केचप हम कहां पर बना सकते हैं, जहां पर टमाटर उपलब्ध हो। तो टमाटर क्या है, वो हमारे लिए रॉ मटेरियल है। और दूसरा क्या होगा, उसको ट्रांसपोर्ट के लिए, उसके भंडारण के लिए कोल्ड स्टोरेज हमें चाहिए होगा, परिवहन के लिए हमें उस प्रकार के वाहन चाहिए होंगे, हमें वहां पर रोड है उसका विकास है वो चाहिए होगा, रेल का विकास है वो चाहिए होगा। तो दूसरी चीज की हमें क्या आवश्यकता होती है, दूसरी चीज की हमें आवश्यकता होती है आधारभूत संरचना की, यानी कि उद्योगों की अवस्थिति को प्रभावित करने वाले कारकों में दूसरा इंपॉर्टेंट फैक्टर कौन सा होता है, इंफ्रास्ट्रक्चर, यानी कि आधारभूत संरचना। क्या इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है, आधारभूत संरचना आपको देखने को मिलेगा। आधारभूत संरचनाओं के अंतर्गत किन किन चीजों को शामिल किया गया है, तो आधारभूत संरचनाओं के अंतर्गत जैसे कि एक नंबर एक आपको देखने को मिलेगा परिवहन। देखिए परिवहन बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर हो जाता है, क्योंकि जब आप रॉ मटेरियल को आप उद्योग यानी कि Industry तक पहुंचाएंगे तो हमें परिवहन की आवश्यकता होगी, और उस उद्योग में जब प्रोडक्शन किया जाएगा तो उस उत्पाद को हमें बाजार तक पहुंचाना होगा, तो बाजार तक पहुंचाने के लिए फिर से हमें परिवहन की आवश्यकता होगी। तो आधारभूत संरचनाओं में सबसे महत्वपूर्ण फैक्टर हो जाता है परिवहन। दूसरा महत्वपूर्ण फैक्टर क्या होता है? दूसरा महत्वपूर्ण फैक्टर होता है ऊर्जा। अगर आप किसी उद्योग को लगाते हैं तो वहां पर ऊर्जा की आवश्यकता होगी, वो विद्युत ऊर्जा हो सकती है या फिर कोयला हो सकता है। जैसे हम कहीं पर हम कहीं पर थर्मल पावर प्लांट लगाना चाहते हैं, थर्मल पावर प्लांट लगाना चाहते हैं तो हमें देखना होगा कि कहाँ पर हमें कोयला की आपूर्ति है हमें हो जाएगी, या फिर बायोमास गैस के माध्यम से हम थर्मल पावर प्लांट लगाना चाहते हैं तो हमें देखना होगा यहाँ पर हमें बायोमास गैस है वो उपलब्ध होगी या नहीं होगी। तो ऊर्जा है, ऊर्जा के बिना हम उद्योग चला लेंगे, हाथ से चलाएंगे क्या? हाथ से नहीं चला सकते। तो हमें दूसरे जो इंपॉर्टेंट फैक्टर आधारभूत संरचनाओं में ऊर्जा की आवश्यकता होती है। इसके अलावा आपको देखने को मिलेगा उद्योग होते हैं वो वहां पर स्थापित किए जाते हैं जहां पर जल उपलब्ध होता है, जैसे कि नदियों के किनारे, समुद्र के किनारे जल की उपलब्धता एक बहुत ही महत्वपूर्ण फैक्टर हो जाता है। स्पेशली जैसे कि जो जो आपको देखने को मिलेगा धातु प्रगलन उद्योग होता है उसमें जल की आवश्यकता बहुत होती है, सीमेंट उद्योग होता है उसमें जल की आवश्यकता बहुत होती है, थर्मल पावर प्लांट होते हैं उनमें जल की आवश्यकता बहुत होती है, बहुत सारी केमिकल Industry है वहां पर भी जल की आवश्यकता अत्यधिक मात्रा में पड़ती है। इसके अलावा जैसे कि गन्ना हो गया, जूट हो गया, इनमें भी जल की उपलब्धता की मात्रा होती है वो बहुत ज्यादा उनकी आवश्यकता होती है। <clears throat> यानी कि देखना होता है जल की उपलब्धता, जहां पर जल की उपलब्धता होगी तो वहां पर क्या होगा, उद्योग है वो स्थापित किया जा सकता है। इसके अलावा आधारभूत संरचनाओं में हमें आवश्यकता होती है लैंड की, यानी कि ऐसी जगह ऐसी जगह उद्योग की स्थापना नहीं की जा सकती जहां पर विस्तार की विस्तार करने पर वहां पर भूमि ही उपलब्ध ना हो। भूमि है वो बहुत ज्यादा महंगी है या फिर भूमि है उसका अधिग्रहण नहीं हो पा रहा है। यानी कि आधारभूत संरचनाओं में एक चीज और होती है भूमि की उपलब्धता। जहां पर भूमि होगी वहां पर ही संसाधनों की अवस्थिति है वो निर्धारित की जाएगी। जैसे आप लोगों ने देखा होगा बड़े बड़े कॉलेजेस होती हैं उनकी स्थापना कहाँ पर की जाती है। कॉलेज क्या है, वो भी एक Industry है, सर्विस सेक्टर के अंतर्गत आता है। शिक्षा क्या है, सर्विस सेक्टर के तृतीय उद्योग के अंतर्गत आता है। तो आप लोगों ने देखा होगा अगर हमें कहीं पर कॉलेज की स्थापना करनी है तो वो शहर के बीचों बीच में नहीं की जाती, वो कहीं दूर की जाती है, शहर से पांच दस किलोमीटर दूर अधिकांश आपको देखने को मिलेगी, क्योंकि वहां पर बड़ी बड़ी मात्रा में हमको भूमि मिल जाती है, खेत मिल जाते हैं, तो वहां पर अच्छे से हमें क्या हम वहां पर क्या कर सकते हैं, सर्विस सेक्टर का विकास कर सकते हैं। तो भूमि की उपलब्धता है वो भी आधारभूत संरचना के अंतर्गत बहुत ही महत्वपूर्ण फैक्टर आपको देखने को मिलेगा।
इसके अलावा आपको देखने को मिलेगा सिरेमिक। देखिए जो सिरेमिक होते हैं वो भी बहुत ही महत्वपूर्ण आधारभूत संरचनाओं के अंतर्गत आते हैं। अगर हम बात करें, जैसे कि अगर आप लोग देखेंगे यहाँ पर आप लोग देखेंगे भारत है, तो भारत में जो गुजरात हो गया, मुंबई हो गया और साथ में इधर कानपुर है, यहाँ पर वस्त्र उद्योग का इतना ज्यादा विकास क्यों हुआ? वस्त्र उद्योग का इतना ज्यादा विकास क्यों हुआ? क्योंकि मुंबई, गुजरात और आपको कानपुर वाला जो एरिया है यहाँ पर आपको कुशल श्रमिक देखने को मिलेंगे जो बहुत ही अच्छे से एक सूत मतलब जो कपास होता है उससे सूती वस्त्र का उत्पादन करके एक वस्त्र का निर्माण कर देते हैं। यानी कि यहाँ पर स्किल लोग जहां पर होंगे वहां पर ही हम उस प्रकार के उद्योग का विकास करेंगे। जैसे कि हम आपको एग्जाम्पल के लिए बताते हैं, जैसे कि हम चाहते हैं कि यहाँ पर हम एल ई डी उद्योग है उसकी स्थापना करना चाहते हैं और वहां पर उस प्रकार के लोग ही नहीं पाए जाते, तो हम क्या एल ई डी उद्योग का विकास कर सकते हैं? नहीं कर सकते। जैसे कोई I T sector कोई आना चाहता है, वो चाहता है कि हम यहाँ पर सॉफ्टवेयर Industry की स्थापना करना चाहते हैं और सॉफ्टवेयर Industry की स्थापना करना चाहते हैं मतलब सॉफ्टवेयर डेवलप कराना चाहते हैं, पूरा एक यहाँ पर Industry डेवलप करना चाहते हैं और वहां पर कोई कंप्यूटर चलाने नहीं जानता, वहां पर नोकिया बारह सौ आठ ही आज लोग चलाते हैं और उन्हें कोई भी कंप्यूटर संबंधित जानकारी नहीं है, तो क्या सॉफ्टवेयर Industry कभी आगे बढ़ पाएगी? नहीं बढ़ पाएगी। तो जो उद्योग की स्थापना करना चाहता है वो क्या पागल है कि वहां पर उस प्रकार के स्किल लोग नहीं पाए जाते, तो वहां पर कभी भी वो उस प्रकार की Industry है उसकी स्थापना नहीं करेगा। इसी कारण आपको देखने को मिलेगा चेन्नई है, चेन्नई में I T sector का विकास बहुत ज्यादा होता है। देखिए पहले चेन्नई में देखिए आदर्श दशाएं भी हुआ करती थी, लेकिन आज I T sector कहीं भी विकसित किया जा सकता है। लेकिन आपको देखने को मिलेगा I T sector है वो चेन्नई के एरिया में ही ज्यादा उसका संकेंद्रण क्यों हुआ है? क्योंकि वहां पर I T से सेक्टर, I T से रिलेटेड जो लोग हैं उनकी संख्या बहुत ज्यादा देखने को मिलेगी, मतलब श्रमिक हैं वो वहां पर बहुत ज्यादा स्किल हैं उस Industry को लेकर के, इसीलिए चेन्नई में I T sector ज्यादा डेवलप हुआ, यानी कि श्रमिकों की भूमिका है वो भी बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाती है। क्या हो जाती है? बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाती है किसी उद्योग की स्थापना के लिए। सोचो आप भी अगर उद्योग की स्थापना करना चाहते हैं, क्या आप लोग नहीं चाहते कि जहां पर हम जहां पर हम जा रहे हैं वहां पर स्किल लोग हो, कम से कम दाम पर हमको वहां पर श्रमिक मिल जाए, हमको ज्यादा से ज्यादा लाभ हो, कौन नहीं चाहेगा? तो ये सारे फैक्टर होते हैं, ये ये निर्धारित करते हैं कि उद्योग की स्थापना कहाँ की जाएगी। इसके अलावा देखा जाता है बाजार, बाजार में मांग भी देखी जाती है कि जो मार्केट है उसमें कितनी ज्यादा डिमांड है, डिमांड को देखते हुए भी उद्योग की स्थापना की जाती है। जैसे कि अगर हम एग्जाम्पल की बात करें तो आपको देखने को मिलेगा जैसे कि ये भारत है, ये क्या है? भारत है। अब इस भारत में उसी चीज का उत्पादन किया जाएगा जिस चीज की अभी डिमांड है। ये सोचो आज आकर के भारत में, आज आकर के भारत में अगर इस प्रकार की चीजों का उत्पादन किया जाने लगे जिसका यहाँ पर जहां यहाँ पर मांगी ना हो। जैसे कि फॉर एग्जांपल के लिए आपको बताते हैं, यहाँ पर जो रॉयल्स रॉयस कारें हैं उन्हीं का सिर्फ उत्पादन किया जाने लगे, तो रॉयल्स जो रॉयल्स रॉय कार होती है वो क्या हर कोई खरीद सकता है? नहीं खरीद सकता। तो इसकी हर जगह इसकी स्थापना नहीं की जा सकती, उसकी जगह पे प्रेफरेंस दिया जाएगा जो सस्ती कारें होती हैं, टिकाऊ कारें होती हैं, उनकी स्थापना, जैसे कि मारुति, महिंद्रा, ओके, टाटा, ये चीजें आपको देखने को मिलेंगी। ओके, तो मार्केट में कितनी डिमांड है उस डिमांड को भी देखते हुए, जैसे पहले एप्पल Industry है वो भारत में प्रवेश नहीं करना चाहती थी, लेकिन आज एप्पल आईफोन है उसका क्रेज बहुत ज्यादा बढ़ गया है, इंडिया में उसकी डिमांड बहुत ज्यादा है। इंडिया में डिमांड ज्यादा होने के कारण वो मूव कर रहे हैं भारत की ओर, तो भारत में आपको देखने को मिलेगा वो बहुत सारी अपनी सेल की स्थापना कर रहा है, मतलब <clears throat> वो अपनी बहुत सारी यहाँ पर कंपनियों की स्थापना कर रहे हैं भारत में। तो एप्पल का जो प्रोडक्शन है पहले हम बाहर से मंगाते थे, लेकिन अब भारत में ये क्यों, भारत में अब इसकी डिमांड है, डिमांड है तो अब यहाँ पर सप्लाई भी होगी, तो आपको देखने को मिलेगा, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल रखता है। इसके अलावा आपको देखने को मिलेगा तकनीकी सुविधाएं, तकनीकी सुविधाएं, तकनीकी सुविधाएं, और साथ में आपको देखने को मिलेगा पूंजीगत व्यवस्था कैसी है, पूंजीगत व्यवस्था कैसी है ये भी निर्धारित करती है। ओके, इसके अलावा आपको देखने को मिलेगा एक इंपॉर्टेंट फैक्टर, देखिए अगर हमारे पास जगह नहीं इसलिए हम यहाँ पर लिख दे रहे हैं। इसके अलावा आपको देखने को मिलेगा एक इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है जिसमें आपको देखने को मिलेगा पर्यावरण। ओके, पर्यावरण, जैसे कि हम आपको बताए थे जो अरावली, जो जैसे कि आपको भारत देखने को मिलेगा, ये भारत है तो यहाँ पर अरावली आपको देखने को मिलेगी। ओके, अरावली के बारे में आप लोगों के लिए पढ़ाए थे। ओके, ये अरावली है, ये संसाधनों से संपन्न क्षेत्र देखने को मिलेगा, बहुत सारे यहाँ पर संसाधन पाए जाते हैं, लेकिन यहाँ पर खनन कार्य नहीं किए गए पर्यावरण की दृष्टि को ध्यान में रखते हुए, क्योंकि ये क्षेत्र है पर्यावरण की दृष्टि से संवेदनशील होने के कारण यहाँ पर खनन कार्य नहीं किए गए, जिस कारण यहाँ पर खनन पर आधारित उद्योगों का विकास नहीं हो पाया। तो पर्यावरण की दृष्टि को ध्यान में रखते हुए इस क्षेत्र में उद्योगों की स्थापना नहीं की जा सकती, यानी कि जब हम किसी भी उद्योग की स्थापना करते हैं तो वहां पर पर्यावरण के फैक्टर को भी ध्यान में रखना होता है। इसके अलावा आपको देखने को मिलेगा किसी उद्योग की स्थापना में सरकार की नीतियां भी बहुत महत्वपूर्ण रोल रखती हैं, बहुत महत्वपूर्ण रोल रखती हैं। तो सरकार की नीतियों की समीक्षा भी की जाती है, जैसे कि पहले क्या होता था कि एक लाइसेंस लेने में आठ से दस साल लग जाता था, फिर कभी जाकर के उद्योग की स्थापना होती थी। तो बाहर के लोग हैं वो नहीं आना चाहते थे, या फिर कोई भी भारत का भी बिजनेसमैन था तो वो बिजनेस स्टार्ट करने में ही उसकी हालत खराब हो जाती थी, वो बिजनेस में क्या मेहनत करे। तो हल्के हल्के जो बहुत सारी गवर्नमेंट आई उन्होंने इसको थोड़ा सा रेगुलर बनाया, थोड़ा सा सरल बनाया। आज वन विंडो सोल्यूशन की बात की जाती है और स्पेशल इकोनॉमिक जोन की बात की जाती है। स्पेशल इकोनॉमिक जोन में वन विंडो सोल्यूशन दिया जाता है, मतलब आप एक विंडो पर आइए, आपका वहां पर ही कागज होंगे उनका वेरिफिकेशन हो जाएगा, वहां पर ही आपको परमिट मिल जाएगा, वहां पर ही आपके टैक्स का भुगतान हो जाएगा, वहां पर ही सारे कार्य हो जाएंगे। लेकिन पहले क्या होता था, मोहर कोई लगाता था, पढ़ता कोई था, उस पर हस्ताक्षर कोई करता था, उसको इशू कोई करता था, जमा कोई करता था, और उसी में कंफ्यूज हो जाते थे। और अब क्या है, वन विंडो सोल्यूशन की बात की जाती है, मतलब सरकार की नीतियां हैं वो क्या कर रहा है, स्पेशल इकोनॉमिक जोन के अंतर्गत टैक्स में छूट दे रहा है, जल है वो भी उपलब्ध करा रहा है, वहां पर ऊर्जा है वो भी उपलब्ध करा रहा है, आधारभूत संरचना है वो भी उपलब्ध करा रहा है, कम से कम दामों दामों पर यहाँ पर वित्त है वो भी प्रोवाइड कराया जा रहा है। यानी कि सरकार की नीतियां हैं वो भी बहुत महत्वपूर्ण रोल रखती हैं किसी उद्योग की स्थापना में। तो ये जो सारे फैक्टर हैं, ये जो सारे फैक्टर हैं ये किसी उद्योग की स्थापना में बहुत महत्वपूर्ण रोल रखते हैं। इन सभी को देखते हुए, ध्यान में रखते हुए किसी उद्योग की स्थापना की जाती है। ओके, तो Industry बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। देखिए, अगर हम चाहते हैं हमारे देश का विकास हो, सतत विकास हो, सस्टेनेबल डेवलपमेंट हो, तो हमें क्या करना होगा, तो हमें क्या करना होगा, या फिर जो उद्योगपति हैं उनको ज्यादा से ज्यादा लाभ होना चाहिए। देखिए हम लाभ को कैसे बना, देखिए कोई भी उद्योग लगाता है, कोई भी उद्योग लगाता है वो उद्योग क्यों लगाता है? आप आपसे हम बोले कि आप बिजनेस करना चाहते हैं, Industry लगाना चाहते हैं, क्यों लगाना चाहते हैं? ऐसे थोड़ी ना लगा दिया हम घाटे में जाने के लिए हम लगा रहे, नहीं, आप ज्यादा से ज्यादा लाभ कमाने के लिए, ज्यादा से ज्यादा लाभ कमाने के लिए, ओके, ज्यादा से ज्यादा क्या है, लाभ कमाने के लिए ऐसा करना चाहते हैं। तो देखिए Industry के अंदर हम लाभ को कैसे ज्यादा से ज्यादा बढ़ा सकते हैं, तो लाभ को बढ़ाने के लिए दो कार्य किए जा सकते हैं। देखिए अगर हम ज्यादा से ज्यादा लाभ कमाना चाहते हैं, कोई भी उद्योग है उसको लाभ कमाना चाहते हैं, तो नंबर एक, या तो हम जो भी प्रोडक्शन हो रहा है, यानी कि जो भी प्रोडक्शन हो रहा है, मतलब जो कीमतें हैं, प्राइस है, ओके, जो कीमत है, हम क्या करें, उस उसके प्राइस बढ़ा दें, यानी कि मूल्य है बढ़ा दें। जैसे कि प्रोडक्शन और बिस्किट है वो पांच रुपए का बिक रहा है, उसको हम छह रुपए का बेचने लगे तो प्रॉफिट क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। लेकिन वस्तुओं की वस्तुओं की कीमतों में वृद्धि है वो एक सीमा तक की जा सकती है। अब ऐसा नहीं पांच रुपए का बिस्किट है आप पचास रुपए का कर दें, अगर पचास रुपए का कर दें तो आपका बिस्किट कोई नहीं खरीदेगा, पार्ले जी खरीद के खाने लगेंगे। पार्ले जी महंगा हो जाएगा तो हम गुड्डे खाने लगेंगे, लेकिन पार्ले जी खाना बंद कर देंगे या लाभ है वो क्या होगा, लाभ कम हो जाएगा। यानी कि एक सीमा तक हम क्या कर सकते हैं, कीमतों में वृद्धि कर सकते हैं जिससे हम ज्यादा से ज्यादा लाभ कमा सकते हैं, लेकिन उस सीमा के बाद अगर हम वृद्धि करते हैं तो हम हमारा लाभ है वो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। यानी कि कीमतें हैं उनमें हम ज्यादा वृद्धि नहीं कर सकते क्योंकि प्रतिस्पर्धा है। तो हम क्या कर सकते हैं, हम कीमतों को उस सीमा तक बढ़ाएं जहां पर हमारा लाभ अधिकतम हो। साथ में हम क्या करें कि जो लागत है उसको कम करने का प्रयास करें। हम क्या करें, लागत है उसको कम करने का प्रयास करें, लेकिन लागत को भी एक सीमा तक कम किया जा सकता है। अगर हम लागत को ज्यादा कम कर देंगे तो गुणवत्ता पर प्रभाव पड़ेगा। लागत है इसको भी हम एक सीमा तक एक सीमा तक ओके सीमा तक कम कर सकते हैं। अगर हम इसे ज्यादा कम करें, मतलब इस लागत को हम बहुत ज्यादा कम करें, तो इससे क्या होगा, इससे गुणवत्ता पर प्रभाव पड़ेगा। ओके, इससे क्या होगा, गुणवत्ता पर प्रभाव मतलब प्रतिकूल प्रभाव पड़ेगा। अब देखिए जब गुणवत्ता पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ेगा तो इसकी मांग पर भी प्रतिकूल प्रभाव पड़ेगा, मांग पर भी प्रतिकूल प्रभाव पड़ेगा। मतलब पार्ले जी बिस्किट है वो अभी इतना बिकता है, लेकिन पार्ले जी बिस्किट है उसकी गुणवत्ता अगर बेकार हो तो हम उसे खरीदेंगे। ओके, वो क्या लगे, उसका टेस्टी बेकार लगे, एकदम उसमें लगा लगे केवल आटा ही आटा है, एकदम कोई टेस्टी नहीं, तो हम उसको खरीदना बंद कर देंगे। और साथ में ना केवल भारत में उसकी डिमांड कम होगी, बल्कि जब गुणवत्ता होती है, क्वालिटी होती है, जब हम उससे कॉम्प्रोमाइज करते हैं तो अंतरराष्ट्रीय स्तर पर उसकी डिमांड कम होती है। अंतरराष्ट्रीय स्तर पर अगर उसकी डिमांड कम होगी तो हमारा एक्सपोर्ट है वो कम होगा। अगर हमारा एक्सपोर्ट कम है तो व्यापार संतुलन के हम घाटे में जाने लगेंगे, भारत में आर्थिक विकास नहीं हो पाएगा। तो हमें गुणवत्ता को ध्यान में रखते हुए कीमतों मतलब लागतों को कम करना होता है कि लागत को हम इतना कम ना करें कि हमें गुणवत्ता से कॉम्प्रोमाइज करना पड़े, और कीमतों को इतना अधिक ना बढ़ाएं, कीमत होती है उसको हम इतना अधिक ना बढ़ाएं कि वो लोगों के खरीदने की क्षमता से ही बाहर चला जाए। ओके, तो ये चीज आपको देखने को मिलेगी। देखिए अगर हम कीमत और जो लागत है इनमें इस तरह से समन्वय स्थापित करें कि लाभ हमारा अधिक से अधिक होगा, तो इससे क्या होगा, अगर अधिक से अधिक है वो उद्योगपतियों का लाभ होगा तो उससे उससे क्या होगी, बचत ज्यादा होगी। क्या होगी, बचत ज्यादा होगी। और साथ में देखिए, और साथ में जो लागत है वो कम होगी तो प्राइस भी तो कम रहेगा, तो लोगों की भी बचत ज्यादा से ज्यादा मात्रा होगी। देखिए जब बचत है वो ज्यादा से ज्यादा मात्रा में होगी तो एक उद्योगपति होता है वो कभी भी पैसे रख करके बोरियों में भर करके जो मलैया होती है ना, जो मटकी होती है उसके अंदर रख करके कभी नहीं रखता, वो उसको निवेश करता है, उसके अंदर चाह आती है और ज्यादा मैं पैसे कमाऊं, पैसे से पैसा कमाना चाहता है। अगर उसकी बचत ज्यादा होगी तो वो उस बचत को निवेश करेगा। क्या करेगा, उस बचत को निवेश करेगा। निवेश कहाँ करेगा, वो उद्योग के अंदर करेगा। अगर उद्योग के अंदर निवेश करेगा तो इससे औद्योगिक विकास होगा। क्या होगा, औद्योगिक विकास होगा।
ओके, अगर देखिए अगर वो उसके पास ज्यादा से ज्यादा मात्रा में पैसा बच रहा है तो वो औद्योगिक विकास करेगा, औद्योगिक विकास करेगा यानी कि रोजगार के अतिरिक्त अवसर उत्पन्न होंगे। यहाँ पर रोजगार के रोजगार के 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 सृजन होगा, मतलब रोजगार के अतिरिक्त अवसर उत्पन्न होंगे, यानी कि सृजन आपको देखने को मिलेगा। ओके, अब देखिए रोजगार का अतिरिक्त सृजन होगा तो आपको देखने को मिलेगा फिर से कहीं ना कहीं औद्योगिक विकास है वो हल्के हल्के और बढ़ेगा। देखिए रोजगार के अतिरिक्त अवसर उत्पन्न होंगे तो इससे मांग बढ़ेगी। देखिए रोजगार के अतिरिक्त अवसर उत्पन्न होंगे यानी कि लोगों के पास ज्यादा से ज्यादा मात्रा में पैसा आएगा, वो जाएंगे मार्केट में फिर से सामान को खरीदने जाएंगे तो सामान की मांग फिर से बढ़ेगी। जब सामान की मांग बढ़ेगी तो फिर से हमें औद्योगिक उत्पादन बढ़ाना पड़ेगा। जब औद्योगिक उत्पादन बढ़ाना पड़ेगा तो देश में इसी तरह से सतत विकास की एक प्रक्रिया है, एक चैन है, वो चल पड़ेगी। ओके, और आपको देखने को मिलेगा अगर बचत ज्यादा होती है इसका मतलब है किसी की आमदनी आमदनी है उसमें वृद्धि हो रही है, आमदनी है उसमें वृद्धि हो रही है। अगर आमदनी में वृद्धि हो रही है इससे प्रति व्यक्ति आय है उसमें भी वृद्धि होगी, होगी नहीं होगी? अगर रोजगार के अतिरिक्त अवसर उत्पन्न होंगे यानी कि आपको देखने को मिलेगा प्रति व्यक्ति आय है, प्रति व्यक्ति आय है, प्रति व्यक्ति आय है उसमें वृद्धि होगी ना। अगर इसमें वृद्धि होगी तो आपको देखने को मिलेगा व्यक्तियों की प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि होने से उनकी क्रय क्षमता है, क्रय क्षमता है उसमें वृद्धि होती है। क्रय क्षमता है मतलब खरीदने की क्षमता है उसमें वृद्धि होती है। अगर आमदनी प्रति व्यक्ति में वृद्धि होती, प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि होती है, लोग पहले कूलर खरीदने में सक्षम था लेकिन अब ए सी खरीदने में सक्षम है, तो अब वो कहेगा एक कूलर है वो दूसरे वाले रूम में भिजवा दो, हमारे वाले रूम में ए सी लगवा दो। अब वो कहेगा कहेगा पैसा ज्यादा आ गया, आप साइकिल से नहीं चलेंगे, आप मोटरसाइकिल खरीद के लेके आओ। मोटरसाइकिल खरीदने जाएगा तो मोटरसाइकिल का निर्माण भी कहीं नहीं कहीं ना कहीं कराना होगा। यानी कि जब व्यक्ति की प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि होती है तो वो मांग करता है, मांग करने से आपको देखने को मिलेगा फिर से औद्योगिक विकास का क्रम है वो निरंतर चलता रहता है। यानी कि क्रय क्षमता की वृद्धि के कारण बाजार में मांग बढ़ती है, बाजार में बाजार में मांग बढ़ती है और बाजार में मांग बढ़ेगी तो फिर से उत्पादन बढ़ेगा, उत्पादन बढ़ेगा तो फिर से रोजगार के अतिरिक्त अवसर उत्पन्न होंगे। तो ये क्रम है निरंतर इस तरह से चलता रहता है, ये एक क्रम है निरंतर इस तरह से चलता रहता है। देखिए अगर हम बात करें, सबसे पहले बात करें कच्चे माल की बात कर लेते हैं थोड़ा सा। ओके, देखिए एक एक बार यहाँ पर आपको एक और चीज बता देते हैं, फिर हम लोग कच्चे माल के ऊपर आते हैं। देखिए अगर हम बा, बात करें संसाधनों के अनुकूलतम उपयोग की, संसाधनों के संसाधनों का अनुकूलतम उपयोग, अनुकूलतम उपयोग है। अगर हम संसाधनों का अनुकूलतम उपयोग करें तब हम क्या कर सकते हैं, सतत विकास कर सकते हैं। अगर हम संसाधनों का अनुकूलतम उपयोग करते हैं तो हम हम सतत विकास कर सकते हैं। और साथ में जो हमारे पास अवशिष्ट पदार्थ बचते हैं, अवशिष्ट पदार्थ बचते हैं, अगर हम इन पदार्थों का पुनः उपयोग कर लें, पुनः उपयोग कर लें, तो हम इन दोनों को देखते हुए हम क्या कर सकते हैं, हम एक सस्टेनेबल सतत विकास की प्रक्रिया को जारी रख सकते हैं और भविष्य की पीढ़ियों के लिए संसाधन उपलब्ध करा सकते हैं। वरना अगर हम संसाधनों का अत्यधिक दोहन करें और उनका अनुकूलतम उपयोग ना करें तो उनका दुरुपयोग होगा और तो हमारी भविष्य की पीढ़ियों के लिए वो संसाधन नहीं बच पाएंगे। तो हमें क्या करना होगा, संसाधनों का अनुकूलतम उपयोग करना होगा। जो हमारे पास अवशिष्ट पदार्थ बचता है हमें उनका पुनः उपयोग करना होगा। पुनः उपयोग हम कैसे कर सकते हैं, हम उसको रिसाइकिल कर सकते हैं, ओके, हम उसको बार बार यूज कर सकते हैं। तो ये चीज आपको देखने को मिलेगी। चलिए हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं उद्योगों के स्थानीकरण में कच्चे माल की भूमिका के बारे में थोड़ा सा बात कर लेते हैं। किसकी बात कर लेते हैं, कच्चे माल की भूमिका के बारे में बात कर लेते हैं। ओके, एक्चुअली आज हम पानी लेकर के नहीं आए, पानी लेकर के तो आए थे लेकिन पता नहीं हम कहाँ रख दिए, कहीं हमें बोतल ही नहीं दिख रही है। चलिए कोई बात नहीं। ओके, तो ये चीज आपको देखने को मिलेगी। एक्चुअली गला हमारा सूख गया है यहाँ पर। तो चलिए हम लोग बात करते हैं यहाँ पर उद्योगों के स्थानीकरण में कच्चे माल की भूमिका की हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं, जो कि आपको काफी महत्वपूर्ण देखने को मिलेगा। ओके, उद्योगों के उद्योगों के स्थानीकरण में स्थानीकरण में कच्चे माल की भूमिका, कच्चे माल की भूमिका। ओके, जो कच्चा माल होता है उसकी क्या भूमिका होती है उसकी हम लोग बात कर लेते हैं। देखिए आपको जो कच्चा माल होता है वो दो तरह का देखने को मिलेगा। देखिए एक अगर हम बात करें कच्चे माल की, ध्यान सुनिएगा, जो कच्चा माल होता है, एक तो कच्चा माल होता है वो हो सकता है, जो कच्चा माल होता है जो कच्चा माल होता है वो आपको देखने को मिलेगा, एक तो शुद्ध कच्चा माल हो सकता है, शुद्ध कच्चा माल हो सकता है जिसको बोलते हैं प्योर। ओके, प्योर नीचे नहीं लिखते हैं क्योंकि हमारे पास जगह कमी पड़ेगी, इसके बगल में लिख देते हैं प्योर। ओके, कच्चा माल कैसा हो सकता है, शुद्ध कच्चा माल हो सकता है। दूसरा कच्चा माल कैसा हो सकता है, अशुद्ध कच्चा माल हो सकता है। दूसरा कच्चा माल कैसा हो सकता है, अशुद्ध, अशुद्ध कच्चा माल, या फिर इसको दूसरी भाषा में सकल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सकल बोलते हैं। इंग्लिश में इसको बोलते हैं ग्रॉस। ओके, ग्रॉस। ओके, तो यानी कि कच्चा माल दो तरह का हो सकता है, तो अशुद्ध हो सकता है, तो शुद्ध हो सकता है। हम शुद्ध कच्चा माल किसे बोलेंगे? देखिए, हम शुद्ध कच्चा माल उसे बोलते हैं जो प्रोडक्शन होता है, जो रॉ मटेरियल होता है, उससे प्रोडक्शन होता है वो बराबर हो, तब हम उसे क्या बोलेंगे? हम उसे बोलेंगे प्योर, यानी कि शुद्ध कच्चा माल बोलेंगे। जैसे आपको एक एग्जाम्पल के माध्यम से बताते हैं, जैसे हम आपको एक एग्जाम्पल के माध्यम से बताते हैं, जैसे एक किलो एक किलो हम कच्चा माल लिए, कच्चा माल लिए और इससे हम एक किलो ही अगर उत्पादन कर दिए, एक किलो ही अगर हम इससे कोई उत्पादन कर दिए, मतलब किसी प्रोडक्ट का निर्माण कर दिए, वो भी क्या है, एक केजी ही है, एक केजी है, तो हम इसे क्या बोलेंगे? शुद्ध कच्चा माल बोलेंगे। जैसे फॉर एग्जाम्पल हमने एक किलो एक किलो कपास लिया, हमने एक किलो कपास लिया, कपास क्या है? कच्चा माल है। अब एक किलो कपास से हमने वस्त्र बनाया, तो एक किलो हम अगर हम देखें तो हम एक किलो ही वस्त्र का उत्पादन किया, वस्त्र यानी कि कपड़ा, कपड़ा का अगर हमने उत्पादन किया तो हम इसे क्या बोलेंगे? शुद्ध कच्चा माल बोलेंगे। यानी कि कपास क्या है? एक ऐसा रॉ मटेरियल है जो शुद्ध कच्चा माल के रूप में आता है। ओके, तो ये चीज आपको देखने को मिलेगी। अब देखिए दूसरा क्या होता है इसके विपरीत, जैसे कि एक किलो कच्चा माल है, एक किलो कच्चा माल है, इस कच्चा माल से जब हम प्रोडक्शन किए तो हम मानते हैं हमको तीन सौ ग्राम तीन सौ ग्राम उत्पादन प्राप्त हुआ, तो हम इसे क्या बोलेंगे? अशुद्ध कच्चा माल बोलेंगे, या फिर ग्रॉस के नाम से इसको जानते हैं, ग्रॉस रॉ मटेरियल हम इसको बोलेंगे। यानी कि जितना हमारे पास कच्चा माल था उससे हम उतना उत्पादन नहीं प्राप्त कर पाए। जैसे लौह अयस्क, हमने लौह अयस्क है वो हमने लिया एक किलो, जब हम उससे इस्पात बनाए, लोहा बनाए, तो हमको तीन सौ ग्राम ही हमें प्राप्त हुआ। शेष था क्या उसमें अशुद्धियां थी, वो हमने दूर कर दी। जैसे हमने एक किलो दूध लिया, एक किलो हमने दूध लिया, वन के जी दूध लिया, उससे पनीर बनाए तो वो पनीर है सिर्फ चार सौ ग्राम हमें पनीर प्राप्त हुआ, या फिर दो सौ ग्राम हमको पनीर प्राप्त हुआ, तो हम यहाँ पर क्या बोलेंगे, ये क्या है, ये अशुद्ध कच्चा माल है। क्या है? अशुद्ध कच्चा माल आपको देखने को मिलेगा। तो देखिए दो तरह का कच्चा माल होता है, या तो वो शुद्ध होता है या फिर अशुद्ध होता है। तो देखिए अगर प्रोडक्शन है वो रॉ मटेरियल के बराबर हो तो हम उसे शुद्ध बोल देंगे, लेकिन यहाँ पर जो रॉ मटेरियल है, जो रॉ मटेरियल है उससे कम प्राप्त होता है प्रोडक्शन, तो हम उसे अशुद्ध बोल देते हैं। तो ये चीज आपको देखने को मिलेगी। देखिए पहली कंडीशन में क्या होता है, पहली कंडीशन में अगर कच्चा माल है, रॉ मटेरियल है, अगर वो शुद्ध है, अगर वो शुद्ध है तो उद्योग की स्थापना है वो कहाँ की जा सकती है, तो उद्योग की स्थापना है कच्चे माल के स्रोत पर भी की जा सकती है। कच्चे माल के कच्चे माल के स्रोत पर, जो भी स्रोत है, मतलब जहां पर कच्चे माल का उत्पादन किया जा रहा है वहां पर उद्योग की स्थापना की जा सकती है, या फिर उद्योग की स्थापना है वो बाजार के केंद्र पर भी की जा सकती है, मतलब बाजार के केंद्र पर, बाजार के केंद्र पर की जा सकती है। ऐसा क्यों होता है, चलिए आपको बता देते हैं। देखिए अगर हम एक किलो, देखिए एक किलो कच्चा माल है, यहाँ पर एक और पेज ऐड कर लेते हैं जिससे आपको अच्छे से बताते हैं। देखिए यहाँ पर मानते हैं यहाँ पर क्या है, यहाँ पर उत्पादन होता है। क्या होता है? उत्पादन होता है, मानते हैं किसी भी रॉ मटेरियल का। एग्जाम्पल के लिए, फॉर एग्जाम्पल, उदाहरण के लिए यहाँ पर हम कपास ले लेते हैं। क्या ले लेते हैं? कपास एग्जाम्पल के लिए ले लेते हैं। और देखिए उत्पादन का केंद्र तो ए है, उत्पादन का केंद्र तो ए है, लेकिन बाजार यहाँ पर है। क्या है? बाजार यहाँ पर है, बाजार यहाँ पर है। ओके, और इनके बीच की दूरी है वो मानते हैं सौ किलोमीटर है। कितनी है? सौ किलोमीटर इसके बीच की दूरी है। अब देखिए रॉ मटेरियल है, यहाँ पर उत्पादन हुआ, मानते हैं एक किलो, एक किलो यहाँ पर कपास का उत्पादन हुआ, यहाँ पर एक किलो कपास का उत्पादन हुआ। अब देखिए इस कपास को अगर हम यहाँ पर, इस कपास है एक किलो, अब इससे यहाँ पर ही अगर हम उद्योग लगा दें, यहाँ पर क्या लगा दिया हमने, उद्योग लगा दिया, मतलब उत्पादन के केंद्र पर ही हम उद्योग की स्थापना कर दिए। अब इस कपास को हम कन्वर्ट कर दिए, ये क्या था उद्योग, इसमें हम कन्वर्ट कर दिए हम वस्त्र में। ओके, अब ये वस्त्र भी क्या है, एक किलो है, मतलब वन के जी है। अब देखिए ये ये एक के जी कपास को अगर हम उत्पादन केंद्र से बाजार तक ले जाएं तब भी हमारी उतनी ही कॉस्ट लगेगी, अगर हम वस्त्र को भी हम ट्रांसपोर्ट करें तो वह भी हमारी उतनी कॉस्ट लगेगी। यानी कि यहाँ पर इन दोनों में परिवहन लागत, परिवहन परिवहन लागत लागत समान होने के कारण समान होने के कारण जब शुद्ध कच्चा मटेरियल होता है, मतलब कच्चा माल वो शुद्ध होता है, तो उद्योग की स्थापना उत्पादन केंद्र पर भी की जा सकती है और बाजार के स्तर पर या बाजार के केंद्र पर भी की जा सकती है, क्योंकि परिवहन लागत सेम होने के कारण इसकी स्थापना कहीं भी की जा सकती है। इसी कारण आपको देखने को मिलेगा, इसी कारण आप लोगों को देखने को मिलेगा वस्त्र उद्योग है उसकी स्थापना आपको इधर वाले रीजन में भी देखने को मिलेगी, मध्य भारत में भी देखने को मिलेगी। देखिए यहाँ पर जो ये वाला रीजन आपको देखने को मिलेगा, यहाँ पर उद्योग की स्थापना का मुख्य कारण आपको क्या देखने को मिलेगा, श्रमिकों की उपलब्धता तो थी ही थी, लेकिन यहाँ पर जो हम आपको बताए थे कि ये वाला रीजन है वो काली मिट्टी से काली मिट्टी यहाँ पर पर्याप्त मात्रा में पाई जाती है, जिस कारण यहाँ पर कच्चा माल उपलब्ध होता है, कच्चा माल है वो उपलब्ध होता है। तो यहाँ पर उद्योग की स्थापना कच्चे माल के केंद्रों पे की गई है। लेकिन अगर हम वहीं पर आप लोग गंगा के मैदान में चले जाएंगे या फिर आप लोग इधर जम्मू कश्मीर वाले रीजन में चले जाएंगे तो यहाँ पर उत्पादन केंद्रों पर नहीं की गई है, सॉरी जो हाँ उत्पादन केंद्रों पर यहाँ पर उद्योग की स्थापना नहीं की गई है, बल्कि यहाँ पर बाजार के केंद्रों पर उद्योग उद्योग की स्थापना की गई है, जो वस्त्र उद्योग। क्यों? क्योंकि परिवहन लागत सेम है, चाहे आप कपास का ट्रांसपोर्ट करें या फिर वस्त्र का ट्रांसपोर्ट करें, बात वही पड़ती है। इस वजह से यहाँ पर भी उद्योग की स्थापना की जा सकती है और यहाँ पर भी उद्योग की स्थापना की जा सकती है। ये चीज आपको देखने को मिलेगी। ओके, चलिए हम लोग थोड़ा सा बैक आते हैं। ओके, तो ये चीज आप लोगों ने देखी। लेकिन अगर अशुद्ध होता है, मतलब सकल अगर होता है, तो यहाँ पर उद्योग की स्थापना कहाँ पर की जाती है? तो इस अवस्था में उद्योग की स्थापना, यानी कि अशुद्ध कच्चा माल होता है तो वहां पर उद्योग की स्थापना कहाँ की जाती है? तो उद्योग की स्थापना है वो कच्चे माल के स्रोत पर की जाती है, कच्चे माल के के स्रोत स्रोत पर की जाती है, आपको देखने को मिलेगा। ओके, अब देखिए जैसे फॉर एग्जांपल आपको बताते हैं, फॉर एग्जांपल आपको बताते हैं, जैसे कि जैसे कि ये क्या है, ये आपको देखने को मिलेगा उत्पादन केंद्र, उत्पादन केंद्र। ओके, और यहाँ पर सौ किलोमीटर की दूरी ही हम ले लेते हैं। और इधर ये क्या है, बाजार है, मतलब एम लिख देते हैं, मतलब मार्केट आप लोग समझ लीजिए। अब देखिए यहाँ पर अगर हम मानते हैं हमने दस केजी लौह अयस्क, दस केजी लौह अयस्क अयस्क है, इसको हम निकाले, लौह अयस्क है इसको निकाले। अब मानते हैं अगर हम Industry की यहाँ पर स्थापना करें, यहाँ पर Industry की स्थापना करें, मतलब जहां पर मार्केट है वहां पर अगर हम स्थापित करते हैं तो हमें परिवहन लागत है, जो परिवहन परिवहन लागत है, यहाँ पर परिवहन लागत हमारी कितनी होगी, दस किलो के बराबर, मतलब एक रुपए मानते हैं, एक रुपए अगर परिवहन लागत लग रही है एक केजी में, तो यहाँ पर दस केजी हमको ट्रांसपोर्ट करना है। यहाँ पर परिवहन लागत कितनी आएगी, दस रुपए परिवहन लागत आएगी। ओके, अगर हम उद्योग की स्थापना मार्केट प्लेस पे करते हैं, क्योंकि एक ये रॉ मटेरियल कैसा है, अशुद्ध है, अशुद्ध है। ओके, लेकिन अगर हम देखिए उद्योग की स्थापना यहाँ कर लेते हैं, ये क्या है, सेकंड कंडीशन है। अगर हम उद्योग की स्थापना यहाँ कर लेते हैं, इसी दस केजी लौह अयस्क का उत्पादन करके हम इसे प्रोडक्ट में कन्वर्ट कर लेते हैं। प्रोडक्ट में जब हम इसको कन्वर्ट किए तो एक केजी का हमको कोई प्रोडक्ट मिला, मतलब एक केजी हमको लोहा मिला। अब यहाँ पर हम परिवहन किए और हम कहाँ पहुंचाए, मार्केट प्लेस पर उस वस्तु को पहुंचाए। अब हमारे पास एक किलो का ही हमको पैसा देना है, यानी कि नौ रुपए हमारे बच गए। यानी कि यहाँ पर जो परिवहन लागत है, परिवहन लागत है वो क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। एक रुपए ही परिवहन लागत मिलेगी। तो आप लोग देखिए, इससे ना केवल परिवहन लागत कम होती है बल्कि ईंधन की खपत कम होती है, जिससे पर्यावरण पर भी प्रतिकूल प्रभाव नहीं पड़ता है। इस कारण जब रॉ मटेरियल ऐसा होता है जो अशुद्ध होता है तो वहां पर और जो जो खनन के केंद्र होते हैं या फिर जो उत्पादन के केंद्र होते हैं, तो उत्पादन के केंद्रों पर ही Industry की स्थापना की जाती है। इसी वजह से आपको देखने को मिलेगा, इसी वजह से आपको देखने को मिलेगा जैसे लौह इस्पात उद्योग, लौह इस्पात उद्योग है, उनकी स्थापना खनन केंद्रों पर की जाती है। इसके अलावा आपको देखने को मिलेगा दूसरा एग्जाम्पल आपको देखने को मिलेगा जैसे कि जैसे कि तापीय तापीय विद्युत ऊर्जा है, तापीय विद्युत ऊर्जा है, उसकी स्थापना देखा जाता है कम से कम परिवहन लागत कहां पर कोयले के आएगी तो वहां पर उसकी स्थापना की जाती है। इसी तरह से जो धातु प्रगलन उद्योग है, धातु प्रगलन प्रगलन उद्योग है, उसकी स्थापना भी खनन केंद्रों पर की जाती है। इसके अलावा सीमेंट उद्योग है, सीमेंट उद्योग है, उसकी स्थापना भी कहाँ की जाती है, सीमेंट उद्योग की स्थापना भी उत्पादन केंद्रों पर की जाती है। जहां पर जल की उपलब्धता, कोयला की उपलब्धता पर्याप्त मात्रा में होती है तो वहां पर उसकी स्थापना की जाती है। इसी तरह से अगर हम पनीर उद्योग की स्थापना करना चाहते हैं तो जहां पर दूध का उत्पादन होगा वहां पर हम पनीर उद्योग का उत्पादन करेंगे, क्योंकि हम एक किलो से हम लगभग में ढाई सौ ग्राम ही पनीर प्राप्त कर पाते हैं, यानी कि हमारा सात सौ पचास ग्राम जो हमारा वेट था, परिवहन लागत थी, वो क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। परिवहन लागत क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो ये चीज आपको देखने को मिलेगी। तो चलिए हम लोग बैक आते हैं। तो ये चीज आप लोगों ने देखा। इसके अलावा देखिए, एक तो है कच्चा माल शुद्ध और अशुद्ध हो सकता है, दूसरा कच्चा माल क्या हो सकता है, वो स्थानिक हो सकता है या फिर सर्वव्यापी भी हो सकता है। दूसरी कंडीशन हम लोग देखते हैं, जो रॉ मटेरियल होता है, मतलब जो कच्चा माल होता, होता है, कच्चा माल होता है वो क्या हो सकता है, स्थान आबद्ध हो सकता है। क्या हो सकता है, स्थान आबद्ध हो सकता है। मतलब इसका मतलब क्या हुआ, स्थान आबद्ध का मतलब होता है कि लोकलाइज्ड, लोकलाइज्ड मतलब किसी स्थान विशेष पर ही उस प्रकार का रॉ मटेरियल पाया जाता होगा। या फिर कच्चा माल है वो सर्वव्यापी भी हो सकता है, सर्वव्यापी भी हो सकता है। ओके, सर्वव्यापी हो सकता है, मतलब इसको बोलते हैं यूबी यूबिक्विटस आपको देखने को मिलेगा। देखिए जो स्थान आबद्ध होता है, जैसे कि आपको देखने को मिलेगा, अगर आप अगर आप कहीं पर कहीं पर आप धातु उद्योग की स्थापना करना चाहते हैं तो धातु उद्योग है जैसे लौह इस्पात उद्योग है, या फिर आपको देखने को मिलेगा क्रूड ऑयल से संबंधित, मतलब शोधन के जो केंद्र होते हैं उनकी स्थापना करना चाहते हैं, तो वो हर जगह पाए जाते हैं। तेल हर जगह पाया जाता है? नहीं, हर जगह तेल नहीं पाया जाता है।
आप जहां पर रहते हैं वहां पर गड्ढा खोदेंगे तो वहां क्या निकलेगा, पानी निकलेगा। आप सोचेंगे अरे गड्ढा खोदते रहो खोदते रहो, हम जो सऊदी अरेबिया का सब तेल हमारे इधर खिसक करके चला आएगा, तो ऐसा नहीं होगा, तो आपको देखने को मिलेगा। यानी कि कच्चे माल है वो स्थान आबद्ध हो सकते हैं। दूसरा, कच्चा माल है वो सर्वव्यापी हो सकता है, जो हर जगह पाया जाए, जैसे हवा, हवा क्या है वो सर्वव्यापी देखने को मिलेगी। जल है वो भी लगभग में हर जगह आपको देखने को मिल जाएगा। तो बहुत सारे ऐसे संसाधन होते हैं जो सर्वव्यापी होते हैं, बहुत सारे संसाधन होते हैं वो लोकलाइज्ड आपको देखने को मिलेगा। अब देखिए जो स्थान आबद्ध है वो भी दो तरह का हो सकता है, या तो वो शुद्ध हो सकता है या फिर अशुद्ध हो सकता है, तो सेम वहां पर नियम लागू होगा। ओके, इसी तरह से सर्वव्यापी है तो सर्वव्यापी है तो वो या तो शुद्ध हो सकता है या अशुद्ध हो सकता है। जो सर्वव्यापी होता है तो उसमें शुद्ध अशुद्ध का कॉन्सेप्ट ही खत्म हो जाता है, क्योंकि वो हर जगह हमें उपलब्ध हो जाता है। लेकिन जो स्थान आबद्ध होते हैं उसमें हमें देखना होता है शुद्ध और अशुद्ध। ओके, शुद्ध और अशुद्ध, शुद्ध और अशुद्ध। देखिए स्थान आबद्ध मतलब स्थान विशेष में पाया जाएगा, यानी कि अगर स्थान आबद्ध कोई कच्चा माल है लेकिन वो शुद्ध है तो हम कहीं भी स्थापित कर दें, कोई समस्या वाली बात नहीं। लेकिन वो स्थान आबद्ध भी है और साथ में अशुद्ध भी है, तो हम क्या करेंगे, इस चीज को ध्यान में रखते हुए किसी Industry की की स्थापना के स्थान का हम चुनाव करने का प्रयास करेंगे। ओके, तो ये सारी चीजें आपको देखने को मिलेंगी। क्या देखने को मिलेंगी, ये सारी चीजें आपको देखने को मिलेंगी। तो चलिए हम लोग एक बार चलते हैं यहाँ पर, आप लोग थोड़ा सा इसको नोट डाउन कर लीजिए, थोड़ा सा इसको जूम आउट कर जूम इन कर लेते हैं। देखिए आप लोगों को दिख रहा होगा, आप लोग थोड़ा सा इसको नोट करिएगा। आप लोग बोलते हैं कि सर लिखाना भी जरूरी है, तो हम आपको अब डेली ही लिखाते हैं। ओके, एक बार हम अपनी बोतल ढूंढ लेते हैं, कहाँ पर हमारी बोतल पड़ी हुई है। एक सेकंड रुकिएगा, जब तक आप थोड़ा सा नोट करिए फिर हम यहाँ पर बोलते हैं। एक सेकंड रुकिए, शायद बोतल है हमने बाहर ही छोड़ दी है। लगता है आज नीचे ही बोतल भूल गए, एक घंटा हो गया है। ओके, आप थोड़ा सा नोट करिए सर, तब तक हम नीचे से जाते हैं और नीचे वाले रूम में देखते हैं हमारी बोतल रखी हुई होगी, उसको लेकर के आते हैं। एक्चुअली गला एकदम सूख गया, वरना क्लास ऑफ करनी पड़ेगी, हम नहीं चाहते आप लोगों की क्लास ऑफ हो। आप नोट डाउन करिएगा तब तक।
और आप लोगों ने नोट कर लिया? एक सेकेंड माइक को लगा। ओके ठीक है, बस एक सेकेंड रुकिएगा। चलिए यहाँ तक आप लोगों ने नोट कर लिया होगा। अब आगे से हम यहाँ पर बोल देते हैं, जल्दी जल्दी आप लोग लिख लीजिए। एक्चुअली बोतल है वो बोतल है वो हम भरे तो थे लेकिन लाना भूल गए थे, कभी कभार हो जाता है जल्दी जल्दी में। चलिए तो देखिए यहाँ से ही बोल देते हैं, लागत एवं कीमत एवं लागत से होता है, कीमत एवं लागत से होता है जहां कीमत में वृद्धि एक सीमा तक की जा सकती है। देखिए जो सारी चीजें हम आपको बताए थे वही यहाँ पर लिखाई जा रही हैं। जैसे अभी हम आपको बताए थे कि कीमत है वो एक सीमा तक बढ़ाई जा सकती है, वरना कोई खरीदेगा नहीं। तो आपको देखने को मिलेगा जहां कीमत में वृद्धि एक सीमा तक की जा सकती है, वहीं लागत को कम करके अधिक से अधिक लाभ प्राप्त किया जा सकता है। वहीं लागत को कम करके अधिक से अधिक लाभ को प्राप्त किया जा सकता है। वॉइस ठीक आ रही है? एक्चुअली माइक निकाले थे, दोबारा से लगाए थे तो हम चेक नहीं किए।
किया जा सकता है। किसी भी औद्योगिक इकाई में किसी भी औद्योगिक इकाई में कच्चे माल का किसी भी औद्योगिक इकाई में किसी भी औद्योगिक इकाई में कच्चे माल का परिसंचरण कर उत्पादन किया जाता है। किसी माल का परिसंचरण कर उत्पादन किया जाता है। इसीलिए उद्योग के स्थानीकरण में, इसीलिए थोड़ा तेजी तेजी आप लोग लिखिएगा क्योंकि बहुत कुछ अभी आपको पढ़ाना है। इसीलिए उद्योगों के स्थानीकरण में कच्चे माल की भूमिका, इसीलिए उद्योगों के स्थानीकरण में कच्चे माल की भूमिका महत्वपूर्ण हो जाती है। कच्चे माल की भूमिका महत्वपूर्ण हो जाती है। कच्चे माल की भूमिका महत्वपूर्ण हो जाती है। कच्चा माल शुद्ध और सकल, कच्चा माल शुद्ध और सकल के साथ स्थान आबद्ध और सर्वव्यापी हो सकता है। कच्चा माल शुद्ध और अशुद्ध के साथ शुद्ध और अशुद्ध के साथ स्थान आबद्ध एवं सर्वव्यापी हो सकता है। स्थान आबद्ध कच्चे माल की उपलब्धता, स्थान आबद्ध कच्चे माल की उपलब्धता उद्योग के स्थानीकरण को उद्योग के स्थानीकरण को निर्धारित करती है निर्धारित करती है। स्थान आबद्ध कच्चे माल के स्थान आबद्ध कच्चे माल के परिसंचरण से प्राप्त औद्योगिक उत्पादन परिसंचरण से प्राप्त औद्योगिक उत्पादन का भार कम होता है का भार कम होता है। कच्चे माल को कच्चे माल को औद्योगिक इकाई तक ले जाने में औद्योगिक उत्पादन सॉरी कच्चे माल को कच्चे माल को औद्योगिक इकाई तक ले जाने के लिए औद्योगिक इकाई तक ले जाने के लिए जो परिवहन लागत पर जो परिवहन लागत पर खर्च करना पड़ता है जो परिवहन लागत पर खर्च करना पड़ता है उसकी बचत के लिए उसकी बचत के लिए स्थान आबद्ध सकल कच्चे माल पर आधारित उसकी बचत के लिए स्थान आबद्ध सकल कच्चे माल पर आधारित उद्योग को कच्चे माल के समीप स्थापित किया स्थापित करना लाभदायक होता है। स्थापित करना लाभदायक होता है, स्थापित करना लाभदायक होता है। इस यही कारण है यही कारण है चीनी उद्योग को गन्ना उत्पादन क्षेत्र के समीप, चीनी उत्पादन को चीनी चीनी उद्योग को गन्ना उत्पादन क्षेत्र के समीप, चीनी उद्योग को गन्ना उत्पादन क्षेत्र के समीप लौह अयस्क लौह अयस्क एवं कोयला के समीप, लौह अयस्क एवं कोयला के समीप लौह उद्योग को स्थापित किया जाता है, लौह उद्योग को स्थापित किया जाता है। वहीं वहीं स्थान आबद्ध वहीं स्थान आबद्ध वहीं स्थान आबद्ध अयस्क शुद्ध कच्चे माल पर आधारित उद्योग, शुद्ध कच्चे माल पर आधारित उद्योग से से प्राप्त उत्पादन का भार माल पर आधारित उद्योग से प्राप्त प्राप्त उत्पादन का भार लगभग कच्चे माल के बराबर होने के कारण लगभग कच्चे माल के बराबर होने के कारण इसे कच्चे माल के इसे कच्चे माल से लेकर बाजार के मध्य कहीं भी स्थापित किया जा सकता है। लगभग कच्चे माल के बराबर होने के कारण इसे कच्चे माल से लेकर बाजार के मध्य कच्चे माल से लेकर कच्चे माल से लेकर बाजार के मध्य कहीं भी स्थापित किया जा सकता है। यही कारण है कि यही कारण है कि कपास एवं जूट उत्पादन कपास एवं जूट उत्पादन उद्योग कपास एवं जूट उत्पादन उद्योग बाजार के समीप स्थापित किए जाते हैं, बाजार के समीप स्थापित किए जाते हैं। ओके, ये सारी चीजें आपको देखने को मिलेगा। ओके, चलिए हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और आप लोगों को बताते हैं। जैसे जो अभी हम आपको एग्जाम्पल दे रहे थे तो आपको देखने को मिलेगा, देखिए इस तरह से जो झारखंड है हम उसकी बात कर रहे हैं, छोटा नागपुर पठार है उस रीजन की हम बात कर रहे हैं। तो देखिए इस तरह से एक नहर जो आपको देखने को मिलेगा, सुवर्ण रेखा रिवर, सुवर्ण रेखा नदी है वो इस तरह से गुजरती है। ओके, ये क्या है, यहाँ पर जल की प्राप्ति हो जाती है। इधर से आपको बहुत सारी रिवर है वो भी इधर से ऐसे जाकर के इससे इस तरह से मिल जाती हैं। इसमें मुख्य मुख्य आपको एक खार और दूसरी आपको कोई रिवर देखने को मिलेगी, खार एवं कोई नदी है वो भी आपको इधर देखने को मिलेगी। देखिए यहाँ पर जल की उपलब्धता पर्याप्त मात्रा में हो जाती है। और बीच में यहाँ पर यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा जमशेदपुर देखने को मिलेगा, जो लौह जो टाटा Industry है ना, वहां पर इस केंद्र को चुना गया, इस क्षेत्र को चुना गया कि यहाँ पर हम क्या करेंगे, लौह इस्पात उद्योग, मतलब इस्पात उद्योग, इस्पात उद्योग की स्थापना करेंगे। क्या करेंगे, लौह इस्पात उद्योग की यहाँ पर स्थापना करेंगे। क्यों? क्योंकि देखिए यहाँ पर जल की उपलब्धता भी है, साथ में आपको देखने को मिलेगा कि यहाँ पर इधर आपको रानीगंज देखने को मिलेगा, इधर ही आपको यहाँ पर झरिया देखने को मिलेगा। ये क्या है, इधर रानीगंज, देखिए इसको दूसरे कलर से यहाँ पर लिख देते हैं जिससे आपको एकदम क्लियर रहे। जैसे कि इधर क्या था, रानीगंज था, रानीगंज है, और इधर आपको देखने को मिलेगा झरिया है, झरिया है, और इधर आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा बोकारो, बोकारो। ओके, तो देखिए यहाँ पर आपको कोयला, यहाँ पर कोयला के पर्याप्त भंडार पाए जाते हैं। यहाँ पर क्या है, जो हमने इस कलर से लिखे, यहाँ पर कोयला के पर्याप्त भंडार पाए जाते हैं। और इधर आपको बादाम की पहाड़ी इधर देखने को मिलेगी, क्या, बादाम की पहाड़ी, बादाम पहाड़ी जिसको बोलते हैं। प्लस आपको देखने को मिलेगा यहाँ पर और बहुत सारे क्षेत्र हैं जहां पर कोयला बहुत पर्याप्त मात्रा में पाया जाता है। और साथ में आपको देखने को मिलेगा इधर भी बहुत सारे कोयले के भंडार आपको पाए जाते हैं जो हम आपको बताए थे। अब देखिए यहाँ से कोयला है वो भी समीप पाया जाता है, जल है वो भी पाया जाता है, कोयला है वो भी पाया जाता है। और लोहा इस्पात उद्योग के लिए क्या चाहिए, परिवहन चाहिए। तो देखिए यहाँ पर परिवहन की सुविधा थी नहीं, तो परिवहन की सुविधा नहीं थी तो टाटा जी ने सोचा कि यहाँ पर परिवहन नहीं है। लेकिन आपको देखने को मिलेगा यहाँ से कुछ दूरी पर, यहाँ से कुछ दूरी पर आपको देखने को मिलेगा एक रेल लाइन है वो गुजरती है, एक रेल लाइन है जो मुंबई के लिए गुजरती है, एक रेल लाइन आपको देखने को मिलेगी इससे कुछ दूरी पर आपको देखने को मिलेगा जो कलकत्ता है वहां पर भी गुजरती है। तो देखिए यहाँ पर एक बहुत प्रमुख काली माटी, काली माटी रेलवे स्टेशन है। तो देखिए सब लोग इन्हें कह रहे थे पागल है, यहाँ पर क्यों इसको स्थापित कर रहे हैं, ये जंगल ही जंगल था, पूरा ये जंगल था और बहुत ही अविकसित क्षेत्र था। और ये समय की अगर हम बात करें तो ये उन्नीस सौ समय की बात थी, मतलब उन्नीस सौ समय अंग्रेजों का उस समय शासन चल रहा था। उस समय यहाँ पर लोहा इस्पात उद्योग की स्थापना करने का उन्होंने विचार बनाया था। जमशेद जमशेद जी टाटा ने विचार बनाया कि हम एक इस प्रकार के उद्योग की स्थापना करना चाहते हैं जो भारत के विकास की एक तरह से रीढ़ बने और अंतरराष्ट्रीय स्तर पर भी उसकी उसका नाम हो, और साथ में एक ऐसी सिटी की स्थापना करे जहां पर सभी सुख सुविधाएं जैसे कि स्वास्थ्य रिलेटेड, पर्यावरण को ध्यान में रखते हुए एक ऐसी सिटी की स्थापना की जानी चाहिए। तो उन्हीं के नाम पर, जमशेद जी टाटा थे, उन्हीं के नाम पर इस Industry का भी नाम रखा और इस सिटी का भी नाम रखा, जिसे जमशेदपुर के नाम से आज जानते हैं। बहुत ज्यादा आपको फेमस इस क्षेत्र आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर बोला कि यहाँ पर तो कोई परिवहन की सुविधा ही नहीं है, सभी लोग कह रहे थे कि Industry है ये डूब जाएगी। इन्होंने कहा हम किसका उत्पादन करते हैं, हम लोहा इस्पात उद्योग का उत्पादन करते हैं, मतलब लोहे का उत्पादन करते हैं। अच्छा, क्या हम थोड़ी सी रेल पटरी खुद से नहीं डाल सकते क्या? तो इन्होंने क्या किया, अपने इस क्षेत्र को इन्होंने खुद की अपनी प्राइवेट यहाँ पर रेल पटरियां डाल दी। तैंतीस किलोमीटर इधर से रेल पटरी डाली, इधर से जोड़ दिया, और एक जंक्शन था इधर से भी जो रेल पटरी थी उसके माध्यम से जोड़ दिया, और साथ में इन्हीं रेल पटरियों के माध्यम से जो कोयला उद्योग, जो खनन केंद्र थे, उन खनन केंद्रों को भी इससे जोड़ दिया। परिवहन लागत है उसको कम कर दी। रेलवे के माध्यम से अगर हम परिवहन करना चाहते हैं तो उससे परिवहन लागत बहुत कम हो जाती है। साथ में जल है वो यहाँ पर इन नदियों के माध्यम से प्राप्त हो गया, जिस कारण सबसे कम लागत में, कम से कम लागत में, कम से कम लागत में उच्च गुणवत्ता का, मतलब लागत कम होने के साथ में यहाँ पर गुणवत्ता है वो भी आपको बहुत अच्छी देखने को मिलेगी। इसी वजह से सबसे ज्यादा इसकी टक्कर कोई नहीं दे पाता, इस लोहा इस्पात उद्योग इसकी टक्कर कोई नहीं दे पाता। और जब इसकी स्थापना हुई तो इससे संलग्न और सारे बहुत सारे उद्योग थे, Industry थी, वो भी डेवलप होने लगी। तो आज ये क्षेत्र है बहुत ज्यादा डेवलप देखने को मिलेगा, लेकिन यहाँ के स्थानीय लोग हैं उनको ज्यादा लाभ नहीं मिल पाया। जो यहाँ के स्थानीय लोग थे, आदिवासी लोग थे, वो आज भी आर्थिक और सामाजिक पिछड़ेपन से जूझ रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर खनन कार्य है वो तेजी से होने के कारण उनको पलायन होना पड़ता है और उनके संसाधनों का उनको लाभ नहीं मिल पाता है, जिस कारण उनको स्थानीय लोगों को तो काफी घाटा हुआ, लेकिन यहाँ पर Industry है वो बहुत ज्यादा डेवलप आपको देखने को मिलेगी। तो देखिए ये मैप है, और आप थोड़ा सा इधर आएंगे तो आपको यहाँ पर आगे थोड़ा सा जाएंगे, मतलब इधर जगह नहीं इसलिए हम यहाँ पर बना रहे हैं, तो आपको यहाँ पर कोलकाता है वो आपको देखने को मिलेगा। कोलकाता बहुत बड़ा पोर्ट देखने को मिलेगा जो काफी इंपॉर्टेंट है। तो देखिए यहाँ पर समुद्र से कनेक्टिविटी भी इसके पास में आपको देखने को मिलेगी, यानी कि अंतरराष्ट्रीय बाजार है वो भी उपलब्ध करा देता है, और घरेलू बाजार है वो भी उपलब्ध करा देता है, कच्चा माल है वो भी उपलब्ध करा देता है, परिवहन के सस्ते साधन है वो भी उपलब्ध करा देता है, और क्या चाहिए, इसलिए तो इसकी कोई कोई भी टक्कर नहीं दे पाता। ओके, तो ये चीज आपको देखने को मिलेगी। चलिए हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और देखते हैं आगे। ओके, तो देखिए जो इसकी स्थापना की गई थी तो उन्नीस सौ सात में की गई थी। हो सकता है कभी कभार आप लोगों से पूछा जा सकता है। ओके, थोड़ा सा हम लोग आगे बढ़ते हैं और समझने का प्रयास करते हैं इसके बारे में। देखिए अगर हम अभी कच्चे माल की तो हम बात कर लिए, अब थोड़ा सा हम बात कर लेते हैं आधारभूत संरचना की। कच्चे माल के बारे में तो हम बहुत कुछ पढ़ लिए, थोड़ा सा बात कर लेते हैं आधारभूत संरचना की। किसकी? आधारभूत आधारभूत संरचना की। देखिए अगर हम आधारभूत संरचना की बात करें तो इसमें परिवहन की सुविधा है वो इंपॉर्टेंट होती है। जैसा कि अभी हम बताए, जमशेदजी टाटा ने परिवहन लागत को कम करने के लिए रेल लाइन ही अपनी बिछा दी। बोले हम लोहे का उत्पादन कर रहे हैं तो क्या हम लोहे की पटरियां नहीं बिछा सकते? बोले बिछा दो, कोई बात नहीं। तो आपको देखने को मिलेगा परिवहन की सुविधा है वो बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाती है आधारभूत संरचनाओं में। दूसरा आपको देखने को मिलेगा ऊर्जा की उपलब्धता, ऊर्जा की की उपलब्धता उपलब्धता है वो भी महत्वपूर्ण हो जाती है। साथ में आपको देखने को मिलेगी जल की उपलब्धता, जल की उपलब्धता। और भी बहुत सारे फैक्टर होते हैं आधारभूत संरचनाओं के अंतर्गत आते हैं, जो कि हम पहले ही आपको लिखा चुके हैं। जैसे परिवहन की सुविधा है, आप किसी रॉ मटेरियल को मतलब कच्चे माल को आप कहाँ ले जाना चाहते हैं, Industry तक ले जाना चाहते हैं, Industry तक ले जाना चाहते हैं तो आपको किसकी आवश्यकता होगी, परिवहन की आवश्यकता होगी। ओके, परिवहन में आपको आवश्यकता होगी, जैसे कि रोड हो सकता है, रेल हो सकती है, जलमार्ग हो सकती है, जो सस्ते होंगे, जैसे रेल मार्ग, जल मार्ग क्या होता है, सस्ता होता है। अब Industry से मार्केट प्लेस तक, मार्केट प्लेस तक ले जाने में भी हमें फिर से किसकी आवश्यकता होगी, फिर से हमें परिवहन की आवश्यकता होगी। तो आधारभूत संरचनाओं में परिवहन एक बहुत ही महत्वपूर्ण फैक्टर हो जाता है। तो चलिए हम लोग एक बार देख लेते हैं इसके बारे में, थोड़ा सा लिख लीजिए। देखिए आधारभूत संरचना के स्तर पर, आधारभूत संरचना के स्तर पर उद्योग के स्थानीकरण में, आधारभूत संरचना के स्तर पर उद्योग के स्थानीकरण में परिवहन की बेहतर सुविधाओं की विशेष भूमिका है। उद्योग के स्थानीकरण में परिवहन की बेहतर सुविधाओं की विशेष भूमिका है। कच्चे माल को औद्योगिक केंद्र तक, कच्चे माल को औद्योगिक केंद्र तक, औद्योगिक केंद्र से उत्पादन को, औद्योगिक केंद्र से उत्पादन को बाजार के केंद्र तक ले जाने के लिए, बाजार के केंद्र तक ले जाने के लिए परिवहन की बेहतर सुविधाओं का उपलब्ध होना आवश्यक है। परिवहन की सुविधाओं का सुविधाओं का उपलब्ध होना आवश्यक है। यही कारण है कि यही कारण है कि यही कारण है कि जब किसी उद्योग का जब किसी उद्योग का विकेंद्रीकरण जब किसी उद्योग का विकेंद्रीकरण कच्चे माल के स्रोत से दूर कच्चे माल के स्रोत से दूर स्थित किया जाता है, कच्चे माल के स्रोत से दूर स्थित किया जाता है या फिर स्थापित किया जाता है, तब परिवहन लागत को कम करने के उद्देश्य से तब परिवहन लागत को कम करने के उद्देश्य से तब परिवहन लागत को कम करने के उद्देश्य से सामान्यतः उद्योग को परिवहन के केंद्रों के समीप सामान्यतः उद्योग को परिवहन के केंद्रों के समीप स्थापित किया जाता है, केंद्रों के समीप स्थापित किया जाता है। उद्योग का विकेंद्रीकरण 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 कच्चे माल के स्रोत से दूर कच्चे माल के स्रोत से दूर कच्चे माल के स्रोत से दूर करते समय बंदरगाह नगरों के समीप किया जाता है, करते समय बंदरगाह स्रोत के समीप किया जाता है, जहां आयात एवं निर्यात की बेहतर सुविधाएं जहां आयात एवं निर्यात की बेहतर सुविधाएं उपलब्ध होती हैं, आयात एवं निर्यात की बेहतर सुविधाएं उपलब्ध होती हैं। यूरोप में औद्योगिक क्रांति के समय यूरोप में औद्योगिक क्रांति के समय यूरोप में औद्योगिक क्रांति के समय जहां लौह इस्पात उद्योग को जहां लौह इस्पात उद्योग को पहले कोयला के स्रोत के समीप जहां पहले पहले उद्योग को पहले कोयला के स्रोत के समीप स्थापित किया गया कोयला के स्रोत के समीप स्थापित किया गया। वहीं जब कोयला पर निर्भरता वहीं जब कोयला पर निर्भरता या दबाव बढ़ने लगा निर्भरता या दबाव बढ़ने लगा तब उद्योगों का तब उद्योगों का विकेंद्रीकरण तब उद्योगों का विकेंद्रीकरण बंदरगाह नगरों के समीप किया गया। तब उद्योगों का विकेंद्रीकरण बंदरगाह नगरों के समीप किया गया। वैसे ही भारत में वैसे ही भारत में भी वैसे ही भारत में भी औद्योगिक विकेंद्रीकरण नीति के अंतर्गत वैसे ही भारत में भी औद्योगिक विकेंद्रीकरण नीति के अंतर्गत जब लौह इस्पात उद्योग को जब लौह इस्पात उद्योग को जब लौह इस्पात उद्योग को उद्योग को कच्चे माल के समीप स्थापित करने का निर्णय कच्चे माल के समीप कच्चे माल के समीप स्थापित करने का निर्णय का निर्णय किया गया किया गया तब इस क्रम में तब इस क्रम में तब इस क्रम में विशाखापत्तनम में तब इस क्रम में विशाखापत्तनम में बंदरगाह की सुविधा उपलब्ध होने के कारण विशाखापत्तनम में विशाखापट्टनम में विशाखापट्टनम में बंदरगाह की सुविधा होने के कारण लौह इस्पात उद्योग को स्थापित किया गया लौह इस्पात उद्योग को स्थापित किया गया। भारत में आज भी भारत में आज भी खनिज संसाधनों के भंडारण की दृष्टि से भारत में आज भी खनिज संसाधनों के भंडारण की दृष्टि से भारत में आज भी खनिज संसाधनों के भंडारण की दृष्टि से संपन्न वैसे क्षेत्र भंडारण की दृष्टि से संपन्न वैसे क्षेत्र जहां आधारभूत संरचनाओं के स्तर पर जहां जहां आधारभूत संरचनाओं के स्तर पर परिवहन के बेहतर सुविधाओं का अभाव है, परिवहन के बेहतर सुविधाओं का अभाव है, वहां खनन पर आधारित उद्योगों का विकास वहां खनन पर आधारित उद्योगों का विकास नहीं हो पाया है। वहां खनन पर आधारित उद्योगों का विकास नहीं हो पाया है। इसी प्रकार भारत के वैसे ग्रामीण क्षेत्र इसी प्रकार भारत के वैसे ग्रामीण क्षेत्र जहां परिवहन की बेहतर सुविधाओं का अभाव है, इसी प्रकार भारत के वैसे ग्रामीण क्षेत्र जहां परिवहन की बेहतर सुविधाओं का अभाव है, वहां वहां के कृषक आज भी वहां के कृषक आज भी जीवन निर्वाह के लिए कृषि भूमि का उपयोग करते हैं। वहां के कृषक आज भी वहां के कृषक आज भी जीवन निर्वाह के लिए कृषि भूमि का उपयोग करते हैं कृषि भूमि का उपयोग करते हैं। किसी भी कार्य को करने के लिए किसी भी कार्य को करने के लिए किसी भी कार्य को करने के लिए ऊर्जा की किसी भी कार्य को करने के लिए किसी भी कार्य को किसी भी कार्य को करने के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है। किसी भी कार्य को करने के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है। यही कारण है कि प्राकृतिक संसाधनों में ऊर्जा एक मौलिक संसाधन है। यही कारण है यही कारण है प्राकृतिक संसाधनों में ऊर्जा एक मौलिक संसाधन है जो न केवल समाज की मूलभूत आवश्यकताओं में से एक जो न केवल समाज की मूलभूत आवश्यकताओं में से एक है मूलभूत आवश्यकताओं में से एक है बल्कि औद्योगिक विकास की दृष्टि से बल्कि औद्योगिक विकास की दृष्टि से बल्कि औद्योगिक विकास की दृष्टि से आधारभूत संरचना का एक महत्वपूर्ण घटक है। आधारभूत संरचना का एक महत्वपूर्ण घटक है। खनन कार्य से लेकर खनन कार्य से लेकर खनिज संसाधनों के शोधन खनन कार्य से लेकर खनिज संसाधनों के शोधन एवं औद्योगिक उत्पादन तक जहां एवं औद्योगिक उत्पादन तक जहां ऊर्जा का प्रबंधन आवश्यक हो जाता है, जहां ऊर्जा का प्रबंधन आवश्यक हो जाता है वहीं औद्योगिक उत्पादन को बाजार तक वहीं औद्योगिक उत्पादन को बाजार तक उपलब्ध कराने के लिए वहीं औद्योगिक उत्पादन को बाजार तक उपलब्ध कराने के लिए परिवहन के साधनों के साथ परिवहन के साधनों के साथ ऊर्जा की भी आवश्यकता होती है। परिवहन के साधनों के साथ ऊर्जा की भी आवश्यकता होती है, ऊर्जा की भी आवश्यकता होती है। यही कारण है कि जहां यही कारण है यही कारण है कि जहां ऊर्जा संकट की समस्या होती है, यही कारण है जहां ऊर्जा संकट की समस्या होती है वहां कच्चे माल की उपलब्धता होने के बावजूद वहां कच्चे माल की उपलब्धता होने के बावजूद वहां कच्चे माल की उपलब्धता होने के बावजूद भी होने के बावजूद भी उद्योगों के स्थानीयकरण को प्राथमिकता नहीं दी जाती। उपलब्धता होने के बावजूद भी उद्योगों के स्थानीयकरण को प्राथमिकता नहीं दी जाती। भारत के भारत के आर्थिक एवं सामाजिक पिछड़ेपन में भारत के आर्थिक एवं सामाजिक पिछड़ेपन में ऊर्जा भी एक महत्वपूर्ण कारक है। भारत के ग्रामीण क्षेत्र में भारत के ग्रामीण क्षेत्र में ऊर्जा भारत के ग्रामीण क्षेत्र में आर्थिक एवं सामाजिक पिछड़ेपन में ऊर्जा भी एक महत्वपूर्ण कारण है। इसी प्रकार औद्योगिक विकास में इसी प्रकार औद्योगिक विकास में ऊर्जा संसाधन की उपलब्धता का इसी प्रकार औद्योगिक उत्पादन में ऊर्जा संसाधन की उपलब्धता का विशेष महत्व है विशेष महत्व है। विद्युत उत्पादन और औद्योगिक उत्पादन के विद्युत उत्पादन और औद्योगिक उत्पादन के शोधन में जल की आवश्यकता होती है। विद्युत उत्पादन और औद्योगिक उत्पादन में उत्पादन के शोधन में जल की आवश्यकता होती है, के शोधन में जल की आवश्यकता होती है, इसीलिए उद्योग को समानता इसीलिए उद्योग को समानता जल के स्रोत के समीप स्थापित किया जाता है। इसीलिए उद्योग को समानतः जल के स्रोत के समीप स्थापित किया जाता है। आधारभूत संरचना के स्तर पर आधारभूत संरचना के स्तर पर जहां बेहतर सुविधाएं उपलब्ध होती हैं, आधारभूत संरचनाओं के स्तर पर जहां बेहतर सुविधाएं उपलब्ध होती हैं, वहां अभिकेंद्रीय बल के प्रभावशाली होने पर वहां अभिकेंद्रीय बल के प्रभावशाली होने पर होने पर आर्थिक क्रियाओं के केंद्रीकरण के साथ आर्थिक क्रियाओं के केंद्रीकरण के साथ औद्योगिकरण को प्रोत्साहन मिलता है, औद्योगिकरण को प्रोत्साहन मिलता है, जिसके कारण औद्योगिक विकास संकुल जिसके कारण जिसके कारण औद्योगिक विकास संकुल के रूप में औद्योगिक विकास संकुल, संकुल का मतलब होता है बहुत सारे उद्योग होते हैं वो एक ही जगह स्थापित कर दिए जाते हैं, तो उसको क्या बोलते हैं, संकुल बोलते हैं। औद्योगिक विकास संकुल के रूप में होने के कारण भूमि संसाधन पर दबाव बढ़ने लगता है, भूमि संसाधन पर दबाव बढ़ने लगता है, जिससे अंततः जिससे अंततः भूमि की कीमत जिससे अंततः भूमि की कीमत में वृद्धि होने पर जिससे अंततः भूमि की कीमत में वृद्धि होने पर उद्योगों को स्थापित करना लाभदायक नहीं रह जाता। वृद्धि होने पर उद्योगों को स्थापित करना लाभदायक नहीं रह जाता। ऐसी स्थिति में ऐसी स्थिति में औद्योगिक विकास में ऐसी स्थिति में ऐसी स्थिति में ऐसी स्थिति में औद्योगिक विकास में बाधाएं उत्पन्न होती हैं। ऐसी स्थिति में औद्योगिक विकास में बाधाएं उत्पन्न होती हैं और औद्योगिक और उद्योगों का और उद्योगों का विकेंद्रीकरण एक ऐसे क्षेत्र में प्रारंभ हो जाता है और उद्योगों का विकेंद्रीकरण एक ऐसे क्षेत्र में प्रारंभ हो जाता है और उद्योगों का विकेंद्रीकरण ऐसे क्षेत्र में प्रारंभ हो जाता है जहां सस्ती भूमि की पर्याप्त उपलब्धता होती है, जहां सस्ती भूमि की पर्याप्त उपलब्धता होती है, जहां सस्ती भूमि की पर्याप्त उपलब्धता होती है। लेकिन भूमि की उपलब्धता होने के बावजूद लेकिन भूमि की उपलब्धता होने के बावजूद यदि आधारभूत स्तर पर सुविधाओं का अभाव होता है, यदि जैसे ग्रामीण क्षेत्रों में भूमि तो पर्याप्त मात्रा में है लेकिन वहां पर आधारभूत सुविधाएं उपलब्ध नहीं है, जिस कारण वहां पर औद्योगिक विकास नहीं हो पाता है। तो आपको ध्यान रखना है, लेकिन भूमि की उपलब्धता होने के बावजूद भी भूमि की उपलब्धता होने के बावजूद भी यदि आधारभूत स्तर पर सुविधाओं का अभाव होता है, आधारभूत आधारभूत स्तर पर सुविधाओं का अभाव होता है, तब औद्योगिक विकास की संभावनाएं कम हो जाती हैं, तब औद्योगिक विकास की संभावनाएं कम हो जाती हैं, तब औद्योगिक विकास की संभावनाएं कम हो जाती हैं। यही कारण है कि औद्योगिक केंद्रों से दूर यही कारण है औद्योगिक केंद्रों से दूर स्थित क्षेत्रों में जहां औद्योगिक केंद्रों से दूर दूर स्थित क्षेत्रों में जहां भूमि की पर्याप्त भूमिका है, जहां भूमि की पर्याप्त भूमिका है, वहां औद्योगिक पिछड़ेपन का एक महत्वपूर्ण कारण भी है। वहां औद्योगिक पिछड़ेपन का एक महत्वपूर्ण कारण भी है, क्योंकि वहां पर आधारभूत सुविधाएं उपलब्ध नहीं हो पाती, भले ही वहां पर भूमि है। तो एक प्रमुख वहां का पिछड़ेपन का क्या है, आधारभूत सुविधाओं का अभाव। किसी भी उद्योग में किसी भी उद्योग में किसी भी उद्योग में उत्पादन से लेकर प्रबंधन तक, किसी भी उद्योग में उत्पादन से लेकर प्रबंधन तक कुशल श्रमिकों की आवश्यकता होती है, कुशल श्रमिकों की आवश्यकता होती है। इसीलिए जहां कुशल एवं सस्ते जहां कुशल एवं सस्ते श्रमिक उपलब्ध होते हैं, कुशल एवं सस्ते श्रमिक उपलब्ध होते हैं वहां उद्योगों को स्थापित किया जाता है, वहां उद्योगों को स्थापित किया जाता है। लेकिन श्रमिकों की अपेक्षा लेकिन श्रमिकों की अपेक्षा उद्योगों के आकर्षण बल का प्रभाव अधिक होने के कारण लेकिन श्रमिकों की अपेक्षा लेकिन श्रमिकों की अपेक्षा उद्योग के आकर्षण बल का प्रभाव उद्योग के आकर्षण बल का प्रभाव अधिक होने के कारण उद्योग उद्योगों के आकर्षण बल का प्रभाव अधिक होने के कारण उद्योग उद्योग आकर्षण बल अधिक होने के कारण अधिक होने के कारण समानतः उद्योग का स्थानीकरण समानतः उद्योग का कोई बहुत भयानक तड़का लगाया है, उद्योग का स्थानीकरण सस्ते श्रमिकों की उपलब्धता वाले क्षेत्र में सस्ते श्रमिकों की उपलब्धता वाले क्षेत्र में होने के कारण श्रमिकों का पलायन औद्योगिक केंद्र की ओर होता है, औद्योगिक केंद्र की ओर होता है, औद्योगिक केंद्र की ओर होता है। देखिए इसका मतलब क्या हुआ ये आपको बता देते हैं। देखिए क्या होता है, कई बार आपने देखा होगा, कई बार देखिए अभी हमने बात की थी जहां पर कुशल श्रमिक होते हैं वहां पर उद्योग स्थापित किए जाते हैं, लेकिन मैक्सिमम टाइम क्या होता है, जो उद्योग होते हैं उनका उनका आकर्षण बल अधिक होता है। उनका आकर्षण बल अधिक होने का क्या मतलब है, जैसे आप लोगों ने देखा होगा इधर ग्रेटर नोएडा है, जो ग्रेटर नोएडा है यानी कि जो दिल्ली वाला क्षेत्र आपको देखने को मिलेगा, दिल्ली वाला क्षेत्र देखने को मिलेगा। इधर आपको जो मुंबई वाला क्षेत्र है, ओके मुंबई वाला क्षेत्र है। अब देखिए हमारे यूपी बिहार से लोग कहाँ चले जाते हैं, ग्रेटर नोएडा, दिल्ली काम करने चले जाते हैं, मुंबई काम करने चले जाते हैं, इधर जो गुजरात है वहां काम करने चले जाते हैं। यानी कि दूर दूर से लोग क्या आते हैं यहाँ पर चले जाते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पर उद्योग हैं और उद्योग हैं तो यहाँ पर उद्योग का आकर्षण बल अधिक होने के कारण लोग क्या कर जाते हैं, पलायन कर जाते हैं, माइग्रेट कर जाते हैं श्रमिक, और वहां चले जाते हैं। कहने के लिए यूपी बिहार के लोग हैं वही प्रशिक्षित हैं। देखिए यूपी बिहार ये क्या है, मानते हैं यूपी एवं बिहार का क्षेत्र है, यूपी एवं बिहार का क्षेत्र है। ये क्या है, कुशल लोग हैं, मतलब ये जो श्रमिक हैं ये कैसे श्रमिक हैं, ये आपको कुशल श्रमिक देखने को मिलेंगे। मतलब इनको बहुत ज्यादा स्किल्ड लोग हैं उनको, लेकिन ये स्किल्ड लोग हैं तो यहाँ पर उद्योग की स्थापना की जानी थी, लेकिन यहाँ पर उद्योगों की स्थापना क्यों नहीं हुई? क्योंकि ये जो कुशल श्रमिक हैं ये माइग्रेट कर जाते हैं उन क्षेत्रों में जहां पर उद्योग संकुल पाए जाते हैं, क्योंकि उद्योगों का आकर्षण बल अधिक होने के कारण कई बार जो श्रमिक होते हैं वो पलायन का कार्य कर जाते हैं, जिस कारण समानता उद्योग यहाँ स्थापित किया जाना था, लेकिन और सारे उद्योग हैं, फिर और छोटे छोटे उद्योग हैं वो यहाँ पर स्थापित इस तरह से किए जाने लगते हैं। तो आपको देखने को मिलेगा इस कारण यहाँ पर एक जो उद्योग संकुल होता है उसका निर्माण होने लगता है, उसका निर्माण होने लगता है। ये चीज आप लोगों को देखने को मिलेगी, यही चीज अभी हमने लिखाई थी। ओके, चलिए हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और लिखते हैं इसके बारे में। प्राकृतिक संसाधनों की दृष्टि से, प्राकृतिक संसाधनों की दृष्टि से, प्राकृतिक संसाधनों की दृष्टि से, प्राकृतिक संसाधनों की दृष्टि से संपन्न देश में जहां, संपन्न देश में जहां बाजार की मांग, जहां बाजार की मांग, जहां बाजार की मांग के साथ श्रमिक की पर्याप्त उपलब्धता होती है, के साथ श्रमिक की पर्याप्त उपलब्धता होती है, वहां तकनीकी अभाव के साथ, वहां तकनीकी अभाव के साथ आर्थिक पिछड़ेपन के कारण, वहां आर्थिक पिछड़ेपन के कारण औद्योगिक विकास में बाधाएं उत्पन्न होती हैं। आर्थिक पिछड़ेपन के कारण औद्योगिक विकास में बाधाएं उत्पन्न होती हैं। थोड़ा तेजी तेजी लिखिए, अभी काफी पढ़ाना भी है आप लोगों के लिए। ओके, तो जल्दी जल्दी लिखिए, दस पंद्रह मिनट की भी और क्लास बची है। यही कारण है कि आज तकनीकी एवं आर्थिक दृष्टि, यही कारण है कि तकनीकी एवं आर्थिक दृष्टि से पिछड़े हुए पिछड़े हुए देश औद्योगिक दृष्टि से भी पिछड़े हुए देश हैं। आज तकनीकी एवं आर्थिक दृष्टि से पिछड़े हुए देश औद्योगिक दृष्टि से भी पिछड़े हुए देश हैं। वहीं दूसरी तरफ आर्थिक दृष्टि से विकसित देश, आर्थिक दृष्टि से विकसित देश जहां तकनीकी सुविधाएं उपलब्ध हैं, जहां तकनीकी सुविधाएं उपलब्ध हैं, वहां प्राकृतिक संसाधनों का अभाव होने के बावजूद, वहां प्राकृतिक संसाधनों का अभाव होने के बावजूद, जैसे जापान, जापान में प्राकृतिक संसाधनों का अभाव है, लेकिन उसके पास फाइनेंस मतलब वित्त है, साथ में उसके पास टेक्नोलॉजी है, तो वो आज आपको विकसित देशों में देखने को मिलेगा। प्राकृतिक संसाधनों का अभाव होने के बावजूद औद्योगिक स्तर पर वे न केवल विकसित देश हैं, बल्कि वे अपनी तकनीकी का न केवल विकसित देश हैं, न केवल विकसित देश हैं, बल्कि वे अपनी तकनीकी का वे अपनी तकनीकी का निर्यात कर आर्थिक दृष्टि से पिछड़े देशों में तकनीकी का निर्यात कर आर्थिक दृष्टि से पिछड़े देशों में निवेश कर रहे हैं। आर्थिक दृष्टि से पिछड़े देशों में निवेश कर रहे हैं। वैश्वीकरण के इस दौर में जहां वैश्वीकरण के वैश्वीकरण के इस दौर में जहां मशीनों एवं तकनीकों का उपयोग मशीनों एवं तकनीकों का उपयोग किए जाने से न केवल मशीनों एवं तकनीकों का उपयोग किए जाने से न केवल औद्योगिक उत्पादन में वृद्धि हो रही है, औद्योगिक उत्पादन में वृद्धि हो रही है, बल्कि साथ ही उत्पादन लागत में बल्कि साथ ही उत्पादन लागत में कमी के साथ गुणवत्ता में भी बल्कि उत्पादन लागत में कमी के साथ गुणवत्ता में भी सुधार हो रहा है। लेकिन तकनीकी एवं आर्थिक दृष्टि से लेकिन तकनीकी एवं आर्थिक दृष्टि से पिछड़े देशों की समस्या बढ़ रही है। तकनीकी एवं आर्थिक दृष्टि से पिछड़े आर्थिक दृष्टि से पिछड़े देशों की समस्या बढ़ रही है, क्योंकि उन्हें कीमतों एवं गुणवत्ता के साथ क्योंकि उन्हें कीमतों एवं गुणवत्ता के साथ विकसित देशों की प्रतिस्पर्धा करनी पड़ रही है, क्योंकि उन्हें कीमतों एवं गुणवत्ता के साथ कीमतों एवं गुणवत्ता के साथ विकसित देशों की प्रतिस्पर्धा करनी पड़ रही है। वैश्विक स्तर पर जहां वैश्विक स्तर पर जहां वैश्विक स्तर पर जहां औद्योगिकरण के कारण वैश्विक स्तर पर जहां औद्योगिकरण के कारण प्राकृतिक संसाधनों के उपयोग के कारण प्राकृतिक संसाधनों के के उपयोग के कारण औद्योगिक विकास को प्रोत्साहन मिला औद्योगिक विकास को प्रोत्साहन मिला, वहीं संसाधनों के दोहन से वहीं संसाधनों के दोहन से प्रकृति के नियमों का उल्लंघन के कारण वहीं संसाधनों के दोहन से प्राकृतिक वहीं संसाधनों के दोहन से प्रकृति के नियमों का उल्लंघन के कारण न केवल संसाधन संकट न केवल संसाधन संकट की समस्या उत्पन्न हो रही है, न केवल संसाधन संकट की समस्या उत्पन्न हो रही है, बल्कि पर्यावरण का भी निम्नीकरण हो रहा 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 है, जिसके कारण ही आज जिसके कारण ही आज आज वैश्विक स्तर पर पर्यावरण के संरक्षण को प्राथमिकता देते हुए जिसके कारण ही आज वैश्विक स्तर पर जिसके कारण ही आज वैश्विक स्तर पर पर्यावरण के संरक्षण को पर्यावरण के संरक्षण को प्राथमिकता देते हुए संसाधनों के अनुकूलतम उपयोग के द्वारा संसाधनों के अनुकूलतम उपयोग के द्वारा संपोषणीय विकास पर आधारित आर्थिक क्रियाओं को अपनाए जाने पर अनुकूलतम उपयोग के द्वारा संपोषणीय विकास पर आधारित आर्थिक क्रियाओं को अपनाए जाने पर दबाव बनाया जा रहा है दबाव बनाया जा रहा है जिससे पर्यावरण की दृष्टि से संवेदनशील क्षेत्र पर्यावरण की दृष्टि से संवेदनशील क्षेत्र में संसाधन की पर्याप्त उपलब्धता के बावजूद संसाधन संसाधनों की पर्याप्त उपलब्धता के बावजूद अवैध खनन कार्यों पर प्रतिबंध लगाए जाने के कारण अवैध खनन कार्यों पर प्रतिबंध लगाए जाने के कारण प्रतिबंध लगाए जाने के कारण औद्योगिक विकास की संभावनाएं कम हो गई। ओके, औद्योगिक विकास की संभावनाएं कम हो गई औद्योगिक विकास की संभावनाएं कम हो गई। ऐसी स्थिति में पारिस्थितिकी पर्यटन पर आधारित ऐसी स्थिति में ये ये अवैध नहीं होगा, यहाँ पर वैध कर लीजिएगा, वैध खनन कार्यों पर, ओके, वैध खनन कार्यों पर प्रतिबंध लगाए जाने के कारण, अवैध तो आज भी चलता है, वैध खनन कार्यों पर प्रतिबंध लगाए जाने के कारण औद्योगिक विकास की संभावनाएं कम हो गई। ऐसी स्थिति में पारिस्थितिकी पर्यटन पर आधारित ऐसी स्थिति में ऐसी स्थिति में पारिस्थितिकी पर्यटन पर आधारित उद्योग के विकास को प्राथमिकता देते हुए उद्योग को प्राथमिकता देते हुए उद्योग को प्राथमिकता देते हुए आर्थिक एवं सामाजिक विकास आर्थिक एवं सामाजिक विकास किया जा सकता है। आर्थिक एवं सामाजिक विकास किया जा सकता है। आर्थिक एवं सामाजिक विकास किया जा सकता है। ओके, देखिए आज का लेक्चर है वो अब यहाँ पर ही फिनिश किया जाएगा, लेकिन जो लोग इस वीडियो को यूट्यूब पर देखेंगे, क्योंकि ये वीडियो यूट्यूब पर भी पड़ेगी, तो हमारा बैच है, नया बैच है वो स्टार्ट हो रहा है, क्योंकि ज्योग्राफी है वो यहाँ पर फिनिश हो रहा है। तो यहाँ पर आपको सात अप्रैल से सात अप्रैल से हमारा न्यू बैच है वो स्टार्ट हो रहा है। आप लोग इसमें आकर के एडमिशन ले सकते हैं। ये बैच हिस्ट्री से स्टार्ट होगा, एंशिएंट हिस्ट्री से आप लोगों के लिए एकदम बेसिक से जीरो से पढ़ाया जाएगा। आप लोग अगर इसमें एडमिशन लेना चाहते हैं तो आप लोग गूगल प्ले स्टोर पर जाकर के हमारी ऐप को इंस्टॉल कर सकते हैं, club I S aspirant. इस ऐप को इंस्टॉल करेंगे तो आपको देखिए इस तरह से इंटरफेस दिखेगा। यहाँ पर आपको होम का ऑप्शन दिखेगा, यहाँ पर बैचेस का दिखेगा, यहाँ पर आपको स्टोर का दिखेगा। तो आप लोग अगर स्टोर पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप लोग स्टोर पर क्लिक करेंगे तो हमारे बहुत सारे बैचेस जो रिसेंटली चल रहे हैं वो आपको दिखेंगे। जैसे सेकंड फाउंडेशन बैच, ये हमारा ओल्ड बैच है, इसमें आप लोग एडमिशन नहीं लेना है। न्यू बैच अभी हमारा लॉन्च हुआ है, अचीवर बैच, इसमें जाकर के आप लोग एडमिशन ले सकते हैं। इस अचीवर बैच में अगर आप लोग एडमिशन लेते हैं तो इसकी जो फीस है वो तेईस सौ छिहत्तर रुपए है और इसी में सात अप्रैल से क्लासेस स्टार्ट हो रही हैं। लेकिन तेईस सौ छिहत्तर रुपए आपको पे नहीं करने। अगर आप लोग इस कोड का उपयोग करते हैं, R G sir nine code का उपयोग करते हैं, तो आपको हैवी डिस्काउंट दिया जाएगा, साठ परसेंट का इंस्टेंट डिस्काउंट मिलेगा। तो आपकी जो फुल फीस है, जो आपकी पंद्रह महीने की जो फीस है वो सिर्फ नौ सौ निन्यानवे रुपए हो जाएगी। ये आपको फुल सिलेबस आपको यहाँ पर कवर कराया जाएगा सिर्फ नौ सौ निन्यानवे रुपए में। अगर आप लोग वन टाइम पेमेंट नहीं करना चाहते हैं तो यहाँ पर एक एक्स्ट्रा ऑप्शन दिया है मंथली फीस का, तो आप लोग सिर्फ निन्यानवे रुपए पर मंथ रुपए देकर के भी यहाँ पर अपनी पढ़ाई को जारी रख सकते हैं। देखिए इसी तरह से आपको सब विस्तार में पढ़ाया जाता है, यहाँ पर आपको सब कुछ मिलता है, जैसे आपको live classes, test series, assignment, सब कुछ यहाँ पर ए टू जेड इस प्रोग्राम के अंतर्गत आप लोगों को दिया जाता है। अधिक जानकारी के लिए आप लोग हमसे व्हाट्सएप पर कांटेक्ट कर सकते हैं, हमारी ऐप पर मैसेज कर सकते हैं, वहां पर आपको अधिक जानकारी दी दी जाएगी। इस प्रोग्राम में आपको कितनी क्लासेस, कितने घंटे की, कौन कौन से सब्जेक्ट पर मिलेंगी, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। और अधिक जानकारी चाहते हैं तो आप लोग हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। ओके, अगर आप लोग डेमो वीडियो देखना चाहते हैं तो जिस तरह से ये वीडियो डेमो वीडियो के रूप में यूट्यूब पर डाली गई है, ओके, इसी तरह से और भी बहुत सारी वीडियो है। अगर आप लोग हमारे चैनल club ias aspirants पे जाएंगे तो यहाँ पर प्ले लिस्ट वाला जो सेक्शन होता है, तो यहाँ पर एक प्ले लिस्ट बनी हुई है achiever batch for I A S and P C S. यहाँ पर बहुत सारी डेमो वीडियो पड़ी हुई है, आप लोग जाकर के इनको देख सकते हैं। यहाँ पर देखने के बाद आप लोग जो ये हमारे प्रोग्राम चल रहे हैं इन पर आकर के आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं और अपनी पढ़ाई को और ज्यादा इंप्रूव इनहांस कर सकते हैं। चलिए इस लेक्चर को यहाँ पर ही फिनिश करते हैं। ओके, अगर आप लोगों को ये लेक्चर पसंद आया तो यूट्यूब पर ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, शेयर करें और जो लोग हमारी ऐप पर क्लासेस देख रहे हैं वो लोग अब जा सकते हैं। ओके, चलिए आज के लेक्चर है वो यहाँ पर ही फिनिश।